हेलो एवरीवन वेलकम तो मैंगनेट ब्रेंज दिस इस अंदर विक्रम लास्ट वीडियो में हमने ओवर्वी डिसकस किया है 11th क्लास के हिस्ट्री का और आज हम शुरू करने वाले हैं फर्स्ट सेक्शन इस फर्स्ट सेक्शन में दो थीम्स हैं फ्रॉम दे बिग्निंग अफ लाइफ और दूसरा है राइटिंग एंड सिटी लाइफ यानि समय की शुरुवात से और उसके बाद लिखने पढ़ने यानि जब लैंग्वेज डिवलप हुआ होगा और लैंग्वे इंटोडक्शन टॉपिक बेजड हैं क्योंकि यह जो दो एस्पैक्ट्स हैं यही आगे जाकर आपके इन दोनों थीम्स या चैप्टर्स को डीटेल में डिसकस करने वाने हैं तो चलिए शुरू करते हैं हम अर्ली मेहन से कहानी आपके शुरू होती है अर्ली मेहन से आज से शुरूर्स सें उनको मैंज करता था हनटिंग यानि शिकार के ज़री मैंज करता था जरूरी रिसोर्स जैसे की खाना ऑफिसी चीज़ थो हंटिंग यानि कि ज़नवरों का शिकार करेगा और दूसरा गैदरिंग यानि की जो कुछ नाचुरल इडिबल फूट्स हैं जैसे मिल गए फल मिल गए या फिर कुछ रूट्स वगएरा जड़े टूबर जो एविलीबल होती थे उनको खाता था ठीक है बेरीज यानि की नाचिरल प्रोडक्ट के उपर डिपेंडेंट रहता था तो नहीं गैदर करता था कलेक्ट करता था ठीक है और धीरे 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 करके यह early man civilized होगा तो मैंने आपसे कहा शुरू में कि दो important aspects discuss करने हैं हमें इस introduction topic में पहला aspect जो है वो है from the beginning of human existence यानि इंसान के अस्तित्व की शुरुवात कैसे हुई ठीक है from the beginning of human existence यहां पे इस existence को समझाने के लिए मैं आपको एक और चीज़ कनेक्ट करना चाहूंगा देख कि actual में जो अर्थ है पृत्वी है इसका creation इसके निर्मान और इसके climatic changes का भी इनसान के development में बहुत important role है यानि अर्थ जब create हुई थी उस समय life के origin के लिए emergence के लिए feasible conditions नहीं थी लेकिन gradually अर्थ जो है life को support करने की condition में पहुचेगी और अर्थ में life जो है वो originate होगी ठीक है और इनसान तो obvious सी बात है अर्थ के creation के बाद और especially life के origin के बाद ही आया होगा तो from the beginning of human existence में आपको यह चीज़ explain की जाएगी कि कि किस तरीके से आज से millions of years back लाखों साल पहले primates से यानि एक category है mammals की इस तंधारियों की कुछ ऐसे living organism जिनमें memory glands होती है जिनके body में hairs होते हैं ठीक है human जो animal classification है उनमें इने primates कहा जाता है ठीक है तो यानि primates actually mammals की एक category है तो primates से ही कैसे इनका development शुरू हुआ तो शुरूआत में जब environmental और climatic changes होते थे तो उन climatic environmental changes में अपनी food habits अपने आपको protect रखने और अपनी other requirements को fulfill करने के लिए ये जो primates थे ये quadrupeds थे पहले चार पैरों से चलते थे ठीक है और धीरे धीरे ये क्या होंगे पेड़ों से नीचे उतरेंगे और अपने दो हाथ फ और आप देखेंगे कि bipedalism शुरू होगा, bipedalism का मतलब होता है कि दो पैरों पर चलना शुरू किया, इस living organism ने ठीक है, अभी भी ये बंदरों की ही एक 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 category है अक्च्छल में, फिर gradually धीरे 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 जब ये सीधा होने की कोशिच करेगा तो vertebral column यानि रीडी की हेड़ी जो है वो सीधी हो जाएगी, ठीक है, stretch होगी उपर की तरफ और इनसान homo erectus, homo erectus, erect यानि सीधा होकर चलना शुरू करेगा, ये physiological changes, mental changes को भी lead कर रहे थे, यानि body में जैसे जैसे changes हो रहे थे, इनसान का हाथ फ्री हो रहा था, tools बना रहा था वो, बहुत सारे ची ये सीख रहा था वो, ठीक है, तो उसके mental लेवल पर भी changes हो रहा है, तो आप अगर compare करेंगे इने images को तो यहां देखेंगे, इसके brain का size, इसके skull का size अलग है, और इसके skull का size अलग है, इसकी memory अलग हो रही है, इसका vision power अलग develop हो रहा है, ठीक है, और धीरे धीरे ये जो human species है ये tools, अच्छे, develop level पर tools बनाना शुरू करेंगे, क्योंकि अब इनका brain धीरे धीरे sharp हो रहा है, comparatively large हो रहा है, पहले चोटा brain होता था, लेकिन अब comparatively brain large हो रहा है, ज्यादा ये analytical हो रहा है, ठीक है, और environment के according adapt होने के लिए abilities दे रहा है, तो बहुत सारे tools का इस्तमाल करना श चुड़ू करेगा, तो erectus से फिर ये tool maker इंसान की तरफ आगे बढ़ेगा, और finally ये homo sapiens की stage पर पहुँचेगा, तो आप देखेंगे, आज का modern develop human being या homo sapiens जो है, उसका existence create होगा, तो दो तरीके के changes है, beginning of human existence में सबसे पहले environmental changes हैं, और इन environmental changes का impact पढ़ रहा है, physiological changes में और mental changes में, ठीक है, तो यहाँ पर हम जो है वो दो चीज़ें, देख लिए, अब जैसे homo sapiens आगे बढ़ा, तो homo sapiens आज का developed human being है, यानि हमारी जो race है, हम जिस race से आ रहे हैं, हम जिस category के animal हैं, वो homo sapiens है, ठीक है, उसने एक settled life जिनी शुरू की, यह आप देखेंगे, एक particular permanent settlement हो रहा है, लगबख two million years back, दो लाग साल पहले, fire की discovery हुई, और fire की discovery आपको पता है, कि एक revolution था, ठीक है, जिससे खाने की habits में improvement हुए, अपना बहतर तरीके से defense करना सीखा इंसान ने, ठीक है, और इसी fire ने उससे धीरे धीरे particular places पर fix होना, एक कुछ समय के लिए इस्ताई रहना भी सिखाया, फिर अब तक human beings को कुछ particular plants की species, वो किस season में उगते हैं, उनके बारे में पता चल चुका था, य रेशी की तरफ बढ़ेगा, agricultural activities में आगे आएगा, धीरे धीरे इन agricultural activities की वजह से उसे long term तक एक particular जगह पे रहना पड़ेगा, और यहां से permanent settlement शुरू हो जाएगा, आप देख रहे हैं, धीरे धीरे कुछ tools का development भी हो रहा है, जो tools उसे agriculture में help कर रहे हैं, ठीक है, सिकल, hand axe और बहुत सारे ऐसे tools बनेंगे इस time पर, जो उसे agricultural life जीने में help करेंगे, आगे देखेंगे, agriculture के साथ साथ, parallel एक और development है, domestication of animals, यानि अपने जरूरत के जो animals हैं, pets हैं, उनको पालना शुरू करेगा, तो archaeologist बताते हैं, archaeologist ने find out किया है, अब archaeologist कौन है, तो archaeology, ये anthropology की एक branch है, ठीक है, archaeology दो words का combination है, archae, archaeo और logi, archaeo word means ancient, or logi means study, so study of old remains, ancient remains, पुरानी चीज़ों के study करना, जो अवशेश हैं, उनको study करना, ठीक है, evidences के base पर, archaeology कहलाती है, तो जो archaeologists हैं, इन्हें बहुत सारे ऐसे evidences मिले हैं, जिनमें ये proof है कि ship, goat, pig, donkey, इस तरह के कुछ animals का domestication शुरू हुआ, तो ये हमने यहाँ पर समझ लिया, कि human existence, जो है, वो कैसे create हुआ, अब धीरे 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 धीरे, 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 दुनिया के बाकी जगहों पर homo sapiens spread होगा, कैसे spread होगा, तो आप देखिए, इस map के थुरू मैं आपको दिखाने की कोशिच करता हूँ, ये red area जो आप देख रहे हैं, आफरीका का, ये जो red area है, एक्चल में, ये homo sapiens की origin point का area है, ठीक है, हलाकि parallel ही इस time पे, नियंडर्थल और erectus, homo erectus, ये दो अलग categories के human beings भी available थे, existence में थे, ठीक है, लेकिन लगबग 2,00,000 साल पहले, 200,000 years back, homo sapiens का emergence हुआ, और ये red area जो है, यहां से ये west आफरीका की तरफ, इसके बाद नौर्थ आफरीका की तरफ, ठीक है, और फिर दुनिया के बाकी हिस्सों की तरफ, ये पूरा जो red mark है, red arrows का distribution है, आपको show कर रहा है कि homo sapiens gradually दीरे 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 करके, दुनिया के बाकी हिस्सों की तरफ कैसे spread हुए, ठीक है, अलग-अलग time पर दुनिया के बाकी हिस्सों में, अलग-अलग हिस्सों पर homo sapiens spread हो रहा है, ठीक है चलिए अब जब दुनिया के कई हिस्सों तक homo sapiens spread हो चुके थे तो कुछ जगों पर तो यह अभी properly develop नहीं थे कुछ जगों पर इन्होंने जो natural resources है natural forces है इनको exploit करना और इनको master करना सीखा नहीं था लेकिन कुछ जगों पर archaeologists को historians को यह evidences मिलें कि अपने contemporary species के comparison में यानि अपने ही जमाने अपने ही समय के जो अलग पर जाती हैं थी अलग अलग पर जाती है homo sapiens के उनकी तुलना में कुछ जगों के इनसान काफी develop हो गए उन्होंने ना सिर्फ एक permanent settlement किया ना सिर्फ agriculture शुरू किया, domestication शुरू किया, बलकि trade भी शुरू किया, इस trade के साथ-साथ gradually particular cities और towns का formation हुआ तो जो दूसरा aspect है इसका, इस introduction का जो आगे अगली theme बनेगा वो है the earliest cities यानि कुछ शेहरों का development होगा आप देखेंगे कि Mesopotamia जैसे शहर दिखेंगे, आपको लगबग 8000 साल पहले, 5000 साल पहले Mesopotamia जैसे developed cities के बारे में पढ़ने को मिलेगा फिर Indus Valley civilization का भी नाम सुना होगा, आपने जो हम 11th class में नहीं discuss करेंगे, हमने अपनी previous classes में पढ़ा होगा Egypt के civilization के बारे में आपने सुना होगा, तो ये सारी कुछ earliest cities हैं, पुराने जमाने के शहर हैं, जो हमें उस human development से link करते हैं, जो कई लाख साल पहले हुआ तो इस तरीके से, जो कुछ भी अभी हमने पढ़ा, उसको अगर मैं summarize कर दूँ, तो मैंने दो बहुत important यहाँ पे images लगा रखी आपकी summary के लिए, ये जो image है side में, ये आपको graphically इस चीज़ को क्या कर रही है, summarize कर रही है तो अर्थ का creation हुआ और अर्थ के creation के साथ, अर्थ में जो changes शुरू हुए, इन changes की वज़े से ही life का emergence हुआ होगा, बहुत सारे अलग-अलग categories के living organisms emerge हुए होंगे, इन ही living organisms में से, जो mammals थे, उनमें primates और primates से apes, और apes से फिर धीरे, जो है वो, homo sapiens का development हुआ, तो पहले homo reactors लगभग 20 साल पहले, जब इनसान सीधा चलना शुरू करेगा, उससे फिर, वो homo sapiens में develop होगा, ठीक है, लगभग 2-3 लाग साल पहले, पूरी तरीके का modern homo sapiens develop हो जाएगा, फिर ये agricultural practices, जब ये particular जगह पर settle होगा, और इसको seasonal patterns पता चल चुके हैं, बहुत सारे crops के बारे settlement हो जाएगा, ठीक है, एक बार इस graph को भी हम देख लें, जो हमने flow chart बनाया है, hunter gather, बहुत सारे important terms है, जो मैंने लिए एक बार वापस से मैं, recall कर देता हूं, hunter, यानि जो इनसान शिकार कर रहा है, animals का, अपने आपको sustain करने के लिए, hunting activity, gathering, यानि natural edible foods को इकठा कर रहा है, ठीक है, stone tools का इस्तिमाल कर रहा है, पत्थर के बहुत सारे उपकरणों का, औजारों का इस्तिमाल कर रहा है, जिने fake कर, शिकार किया जा सकता है, ठीक है, या जिने हाथ में पकड़े-पकड़े भी, किसी जनवर पर attack किया जा सकता है, या आपने आपको defend किया जा सकता है, ब लिकिन कुछ समय के लिए पर्टिकुलर जगह पे रुख जाता था ठीक है क्योंकि पर्टिकुलर टाइम सरकमस्टेंस पर पर्टिकुलर कंडिशन पर कुछ वैजेटेशन होती थी कुछ तरीके के प्लांट्स होते थी अधे थीक है तो उनको प्रॉसस करके खाना शुरू करेगा फिर domestication of animals की तरफ आएगा धीरे धीरे कुछ important animals है ठीक है जिनको ये पालना शुरू करेगा domesticate करना शुरू करेगा और इसके साथ पैरलरी agriculture की तरफ आएगा और जब ये agricultural activities कर रहा है तब इसके tools change होने शुरू हो जाएगे क्योंकि अब इन्हें कुछ modified कुछ advanced equipment या tools की जरूरत है तो कुछ बड़े लेवल पर tools बनेंगे modified tools बनेंगे finally पत्थरों से यानि stone tools से ये metal की तरफ बढ़ेगा copper का use होगा अलग-अलग जगों पर हमें evidences में लेंगे कि किस तरीके से copper को use करना शुरू किया इनसान ने ठीक है अब तक permanent settlement हो चुका था obvious सी बात है क्योंकि agriculture develop है domestication हो गया है तो gradually trade का development हुआ trade का मतलब exchange of goods या movement of goods and human beings इनसानों का और वस्तुओं का आवा गमन आदान परदान शुरू होगा एक शहर या एक settlement से दूसरे settlement के बीच में ठीक है जिससे छोटे छोटे शहरों का states का मतलब यहाँ पर बहुत सारे छोटे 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 शहरों का development हुआ और finally trade का development या trade और जब flourish होता जाएगा तो उसी की वज़े से आगे जाकर बड़े villages या बड़े cities का formation होगा तो इस तरीके से आज के session में हमने इस introduction topic को cover किया अब हम next video में from the beginning of time को शुरू करने वाले हैं Thank you Hello everyone, this is Indra Vikram Welcome to Magnet Brains So today we are going to discuss about the topic from the beginning of time यानि समय की शुडवाद से तो आज 21st century में जब मैं आप से यह discuss करता हूँ कि modern human sapiens या modern human species कुछ दूसरे animals से evolve हुई है डिवलोप हुई है तो आपके लिए accept करना बिलकुल भी मुश्किल नहीं है लेकिन कई साल पहले जब यह theory established नहीं थी कि modern human beings apes से या कुछ दूसरे animals से डिवलोप हुए है तो सोचे उस time पर क्या situation थी दो questions थे जो दिमाग में scientist के चलते रहते थे वो दो question क्या है कि कहां से where the humans come from हमेशा से अपने बारे बें जानने के curiosity तो हमारे आप में दुनिया के हर इंसान के अंदर रही है तो scientific community इनके questions के answer ढूणना चाह रही थी कि आखिर कहां से humans का existence आया है how did we humans come from कहां से आये और कैसे आये इस video में ये theory establish होने वाली है कि हम कहां से आये हैं यानि जो human evolution है वो कैसे हुआ है दूसरा how did we humans come from कैसे ये evolution actually हुआ है किन-किन stages और किन-किन phases से हुआ है कौन-कौन से sub-specieses involved है इसका answer यहां से शुरू करके next video तक discuss किया जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं इसके पहले कि मैं आपको human evolution की कहानी शुनाना शुरू करूँ और वो theory discuss करूँ जिस theory के बारे में हम यहां पर चर्चा करने वाले हैं एक छोटा सा historical timeline हमारा topic ही जो है उसका नाम यह from the beginning of time तो समय की शुरूवात जो है उसको हम किस तरीके से classify कर सकते हैं ताकि हमारा एक question जो हमने शुरू में रखा वो easily address हो जाए उसका solution हमें मिल जाए आसानी से तो समय की शुरूवात यह तो काफी लंबी होगी इसे कैसे easily classify करें तो समझने के लिए मैंने यह historical timeline आपको यहाँ पर शो कर रखी है history को हम तीन पार्ट में डिवाइट कर देता है प्री history यह वो समय है जिस समय के बारे में हमारे पास कोई organized written evidences नहीं है organized जब मैं कह रहा हूँ इसका मतलब है कोई written language नहीं है proper literatures नहीं है ठीक है जब हमें इस phase का पता लगाना है तो हम dependent है बहुत सारे paintings के उपर बहुत सारे stone tools के उपर यानि कुछ essay evidences जो evidences properly written नहीं है properly language और literature के form में नहीं है ठीक है फिर है proto history यह वो phase है जिस दौरान language develop हो चुकी थी लेकिन फिर भी अभी proper literatures develop नहीं होगे थे अब language कैसी थी script के form में थी ठीक है script का मतलब है proper symbols होते थे और यह symbols कुछ letters को represent करते थे या किसी word को भी represent कर सकते हैं तो proto historic phase वो phase है जिस दौरान evidences तो है लेकिन properly हम उनको पढ़ नहीं सकते easily deciphered नहीं है वो decipher का मतलब होता है decode करना उनको पढ़ना third है history वो timeline या वो phase जब सारे evidences से written है और सिर्फ written ही नहीं है बहुत easily पढ़ सकते हैं उनको for example मैं अगर आप से कहूँ की चंदरगुप्त के बारे में हमें कैसे पता चलता है within second half answer दे देंगे कि अर्थर शास्तर अर्थर शास्तर में हमें political administration economic सारा explanation मिलता है चंदरगुप्त की life के बारे में early life और letter phase सारा कुछ मिलता हमें detailed description तो written evidences है written records है और अच्छे से समझे जा सकते हैं अब मैंने क्यों आपको ये बताया समय की शुरुबात को हमने तीन phase में क्यों भाटा इसकस के उनका answer पाना क्योंकि ज्यादा तर human evolution ज्यादा तर क्या human evolution एक्चली prehistoric phase का है उस दौरान जब इंसान का evolution हो रहा था उस दौरान obviously language और इस सबका तो possible नहीं कि डेवलप हुआ हो लेइविज तो जब इंसान डेवलप होगा mental abilities डेवलप होगी लेकिन जब वो इन evidences को relate करके यह establish करना चाहते हैं कि human evolution या human development कुछ अलग species से related है ठीक है कुछ similar type की species से related है तो बाकी scientists इन theories को discard कर देते हैं यानि scientists के बीच में ही क्या है consensus नहीं है disagreements है ठीक है एक community की बात दूसरा community का scientist refuse कर दे रहा है तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले evidences पे अब जब evidences पे हम discuss करना शुरू कर रहे हैं तो evidences का मतलब भाई किसी भी incident किसी भी घटना से related कोई भी ऐसा remaining part कुछ भी ऐसा बचा हुआ है जो हमें यह relate कर दे कि अच्छा ऐसा incident हुआ होगा ठीक है उसको हमने evidence कह दिया अब हमारे पास जो evidences हैं उनको हमने कई categories में divide कर दिया है कौन-कौन से ऐसी चीज़ें कौन-कौन से proofs हैं कौन-कौन से remaining things हैं जो हमें relate करती हैं पुराने इंसान से या पुराने incident से सबसे पहला है fossil वे fossils होते क्या हैं तो define करें अगर fossils को तो remains और impressions of a very old plant, animal or human किसी भी इंसान का, किसी भी plant, पौधे का और किसी भी animal का ठीक है? यानि इंसान का भी हो सकता है या remain या impressions plants के भी हो सकते हैं पुराने और दूसरे किसी animals के भी हो सकते हैं तो होता क्या है? इसमें या तो उस human, animal या plant से related कुछ बचा हुआ उसका body का part remaining part या फिर अगर मान लीजे वो जहां पर दबा हुआ था जहां पर से excavate हुआ, जहां पर से वो find out हुआ उस soil पे या उस particular rock पे उसके images, impressions चित्र से हमें मिलते हैं तो impression और remain ये दो चीज़ें, ठीक है तो पुराने, बहुत पुराने plants, animals और humans के remains और impressions, fossils कहलाते हैं ठीक है, हिंदी में कहते हैं जीवाश्म जीवाश्म का मतलब बता है किसी भी जीव का बचा-कुचा-अवशेश ठीक है fossils can be dated either directly और indirectly अब हमें fossils तो मिल लिया तो हम relate कैसे करेंगी ठीक है कैसे पता करेंगे कि ये fossil इस पर्टिकुलर डेट का है आज हमारे पास बहुत सारी scientific techniques हैं, mechanisms हैं जिनके तुरू हम भी पता लगा सकते हैं कि कोई भी particular fossil किस डेट का है उसकी age count करना उसकी डेट का पता लगाना easy है तो दो mechanisms हैं direct और indirect हैं एक तो direct mechanism का example दिया है मैंने यहां पर chemical analysis हमारे पास electrophoresis है, enzyme linked immunosorbent techniques हैं ये सारी chemical analysis की technique है fossils की, जिनमें होता ये है कि हमारे body में bones में जो available organic substances हैं इनके तुरू हम पता लगाते हैं कि ये particular जो human being या जिसका भी fossil है वो कितना पुराना है फिर है date of sediment जिस particular rock पे वो buried था या जिस particular rock पे वो मिला है, impressions मिले हैं या completely उसके remains मिले हैं उस rock की aging अगर हम कर लें या उस rock की age की dating अगर हम कर लें तो हमें पता चल जाएगा कि fossil कितना पुराना है ठीक है, क्योंकि उसी के आसपास वो दबा होगा उसमें चलिए, तो ये एक evidence हो गया fossil इस तरह के और भी कई evidences हैं जो हमें ये link करते हैं कि जो human evolution है वो कहीं ने कहीं हुआ है और कुछ दूसरी species से हुआ है तो दूसरे evidence is species group of organisms that can breed to produce fertile offsprings प्रजातियां, species को हिंदी में कहता है प्रजातियां, यानि कुछ जीवों का समूँ, कुछ organisms का समूँ that can breed यानि जो reproduction करते हैं breed करते हैं, प्रजुन करते हैं ठीक है, to produce fertile offsprings अपने ही समान संतती या जीवों को उत्पन्न करने के लिए इसमें बहुत important चीज क्या होती है कि that can breed हमेशा breeding similar type के species के organisms के बीच में होती है ठीक है, अगर अगर अलग-अलग species के animals के बीच में breeding possible भी हो तो कई बार क्या होता है fertile offsprings जो है वो produce नहीं होता है stone tools या तो वो उसका कुछ हिस्सा पत्थर का बना है कुछ उसमें wooden पार्ट है लकडी है या कुछ metal पार्ट है या पी वो पूरा का पूरा जो है वो stone से बना हुआ है तो हमारे पास बहुत सारे ऐसे stone tools मिले हैं जिनका इस्तमाल जिनका use human beings उस जमाने के करते थे यहां मैं कह दूं की human beings की precursor species पूरवज प्रजातियां करती थे उनका अस्तमाल यहां एक image आपको दिखाए जा रही है जो लिंक करेगी आपको different type of stone artifacts से ठीक है आप देख सकते हैं अलग-अलग type के stones हैं कुछ sharp है कुछ की ages काफी sharp है ठीक है कुछ even हाथ से पकड़े जा सकते हैं तो इनके different different uses थे ठीक है यह stone tools आज भी available हैं और हमें उस जमाने की कहानी से link करते हैं फिर है cave paintings इनसान गुफाओं में रहता था यह मैं कहूं इनसान का पूरवज गुफाओं में रहता था तो उस दौरान जब यह caves में रहते थे तो hunting और gathering के अलावा भी बहुत सारी activities होती थी अब यह hunting की activity मैं कह दूं for example तो कई बार relate करते थे उसको या उसको as a record maintain करते थे वो ठीक है थे व्हाल्स पेंट करते थे थे तो हमारे पास cave paintings available है अब यह cave paintings जो है वो दो तरीके की हो सकती है पैट्रोग्लिफ हो सकती है या simple wall paintings हो सकती है ठीक है पर आइटिल आट का मतलब होता है वह आट जो उखेरा गया हो पैट्रोग्लिफ का मतलब भी similar है पैट्रोवर्ड पैट तो यह पैट्रो ग्लिफ जो है इस वर्ट से आ यह नहीं इस्टोन में ग्लिफ मीन्स उकेडरना खुरचना उसको ठीक है तो पेट्रो और ग्लिफ ग्लिफ का मतलब होता है उसको खुरचना तो हमारे सारी ऐसी paintings है जो कि simplyly कुछ colors से बनी हुई है तिक अब इसमें color कुछ नहीं है blood है और दूसरा उनको engrave करके बनाया गया है तो यह आप यहाँ पे painting देख सकते हैं यह wall painting है किसी गुफा या किसी particular rocky wall पे आप देख सकते हैं blood से की हुई painting है जिसमें humans की hunting की activity show की गई है clear है यह red color actually blood color है और फिर दूसरी cave में आप देख रहे हैं wall पे engravings की हुई है उसको खुरच के बनाया गया है ठीक है इन्हें हम petroglyft कहते हैं इस तरह की कई सारी locations हैं जहां पर हमें यह पता चलता है कि यह चीज़ें कहीं न कहीं human activity का example है अब कोई animal तो करेगा नहीं ठीक है human especially कोई animal human painting तो नहीं करेगा तो इस तरीके से यह चीज़ें हमारे काम आ गई यह evidences हमारे काम आ गए अब इन evidences को तो scientist नहीं कठा किया ही और जब दूसरी community के scientist को दिखाया या अपनी बात रखने की कोशिश की कि हमने यह observation किया कि human being modern human being कुछ precursor से कुछ पुराने animal से बना है तो दूसरे scientist इसको accept नहीं कर रहे थे इवन उन्होंने दूसरा angle तलाशा ठीक है कौन सा angle था whether present day hunter gatherer can tell us anything about the past बहुत सारी ऐसी tribes हैं जो आज भी existence में है तो आज से हैं इनका भी pattern hunting gathering का ही है इनका भी living pattern कुछ ऐसे यह भी मतला बमुश्किल कुछ कपड़े पहनते हैं cannibals हैं man eater है ठीक है और इनकी कोई special language developed नहीं है तो यह बहुत कुछ early man के करीब है तो क्या इनकी living pattern को study करके हम यह पता लगा सकते हैं कि पुराने समय में early man का living pattern कैसा रहा होगा इसके बारे में चर्चा हम बहुत जल्द next video में करेंगे क्योंकि यह aspect यहां पर जादा डिसकस नहीं किया गया यह सिर्फ एक प्राइमेट से या बंद्रों से आए हैं एक बड़ा important incident हुआ ठीक है जो incident आप देखते हैं relate करेगा बहुत अच्छे तरीके से ठीक है तो मैं वह incident आपको बताता हूं जो एक कड़ी जोड़ने वाला है ठीक हुआ यह कि 1856 में एक जगह है जिसका नाम है नीयंडर वैली जर्मनी में डिसल डॉम नाम की जगह है यहाँ पर नीयंडर वैली में लायम tão क्वयrिंग का काम चल रहा था ठीक है यह basically Listen चून। पत्थर जो है वह उसकी खान है एक तरीके से और وہाँ पर मजदुर खुदाई कर रहे थे और खुदाई करने के दौरान ही उन्हीं क्या मिला एक स्कल मिला एक खोपड़ी मिली और साथ में स्कल के साथ में कुछ और इसकेलेटल फ्रेग्मेंट्स या नहीं हड्डियों के कुछ अवशे इसकुछ टुकड़े मिले उन्हें अब चुंकि मजदूर है उन्हें आप इससी बात है कि हिस्ट्री में इंट्रस नहीं है तो उन्हें लगा कि यह माइट भी कुछ साल पहले कोई इनसान उसकी डेथ ठीक है अब यह मास्टर साथ जो है मास्टर होने के सांसा तीचर होने के सांसाथ जो है वो घर नीकर नहीं तो दिया इन्हों ने ज्यादा intellectually elevated person को दे दिया थोड़ा ज्यादा बहुत धिक जिनका विकास था और वो थे हर्मन शाफसन तो हर्मन साफसन जो है यह बोन इन्युवसिटी में अनाटॉमी के प्रोफेसर थे इनको कार्ल सहाव ने एक plaster cast जो है उस स्कल का तयार किया और वो भेजा प्लास्टर कास्ट मतलब उस स्कल के उपर plastering की और उस plaster cast को as it is इमेज को एक तरीके से हर्मन साब को भेज दिया हर्मन साब ने जब उसको study किया तो study करने के बाद वो इस observation पे पहुँचे ही कि यार ये तो बहुत जो है वो important link है ये हजारों साल पहले का इनसान है क्योंकि इसकी बनावट खोपड़ी की बता रही है कि ये कहीं ने कहीं इनसान से भी related है और apes यानि बन्दरों से भी related है यानि ये वो link है जो हमें ये बता रही है कि बन्दरों का आगे चलके विकास इनसान के तोर पर हुआ इतनी important discovery को भी scientist के group ने discard कर दिया reason क्या था? reason था कि उस जमाने में इनसान की उत्पती origin of human being से related ज़्यादा तर जो opinions थे वो किदर Bible की तरफ जाते थे Bible यानि Old Testament Bible का जो Old Testament है उसमें especially इस चीज़ को इनसान के origin और emergence को act of God माना जाता था और ज्यादा तर scientific community के लोग इसको challenge नहीं करना चाहते थे क्योंकि evidences भी इतने tangible नहीं मिल रहे थे और दूसरा सबसे बड़ा यह जो limestone के लिए famous है अपने ठीक है इसी नियंडर वैली में इस इंसान की खोपड़ी मिली अब चूंकि इस इंसान की जिसकी खोपड़ी मिली उसका नाम obvious ही बात है तो anonymous है कोई पता है नहीं तो इसलिए नाम दे दिया गया नियंडर तल यानि की नियंडर वैली से मिला हुआ इंसान इस तरीके की कुछ वो खोपड़ी थी चलिए अब हम आते हैं उस theory पर जिस theory ने सब के confusions clear कर दिये और यह fact establish हो गया कि human beings जो है वो evolve हुए हैं बहुत साल पहले primate से या बंदरों से इस fact को theory को establish किस ने किया establish किया darwin साब ने darwin साब कौन है तो charles darwin एक बहुत ही famous अपने जमाने के scientist है जिनोंने theory of origin of species theory of evolution with natural selection दिया तो इन्होंने 24th of November 1859 को एक book publish की darwin साब ने इस book का नाम था on the origin of species book इतनी famous हुई जैसे ही publish हुई तो कि एक ही दिन में single day 1250 1250 कौपियां उसकी sell out हो गई तीक है best seller book बन गी क्यों क्योंकि इस book में उस जमाने का उस समय तक का सबसे बड़ा confusion concept human curiosity को solve करने वाला concept दिया गया था कि humans की emergence और origin कहां से हुई है clear हैं तो Charles Darwin ने इस book में क्या लिखा क्या argument दिया argument दिया that humans had evolved from animals a long time ago काफी लंबे समय पहले काफी सालों पहले humans का इंसानों का evolution विकास किसे हुआ है animals से हुआ है कुछ अलग जनतूं से हुआ है कुछ अलग different type के animals से हुआ है यह animals कौन थे यह animals थे प्राइमेट्स या एप्स ठीक है अब हमारा जो अगला वीडियो है पुरा इसी के उपर based है कि कैसे प्राइमेट्स से human beings पूरी तरीके से create हुए हैं तो एक just summary मैं दे देता हूँ Darwin की theory का ठीक है लगबख five point six million years back आज से लगबख पचास लाख साल पहले Australopithecus की एक link जो है वो यह establish करती है कि human beings apes से या बंदरों से related है ठीक है तो Australopithecus का development हुआ यह वो animal था जो लगबख सीधा तो नहीं था लेकिन हाँ बंदरों के भी करीब था सीधा लगबख थोड़ा सा सीधा चलता था humans की तरह था upright man था ठीक है इसका जो इसकल साइज है वो comparatively अपने जो पुराने बंदर है बंदर की species है उनसे थोड़ा सा बढ़ा था ठीक है mental abilities comparatively develop थी और यही और यही ऑस्ट्रेलोपिथिकस लगबख 3 million years आगे और इवाल्व हुआ लेकिन उसकी कुछ इस पर सीजस एक्स्टिंक्ट हो गई और कुछ इस पर सीजस दूसरे शायद एरियाज में migrate कर गई और उनमें और चेंजेस हुए ठीक है क्यों चेंजेस हुए क्योंकि अब requirements अलग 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 थी अपने पिछले वीडियो में हमने एक डिसकस किया है कि human evolution जो है वो environmental और क्लाइमेटिक चेंजेस की वज़े से हो रहा था ध्यान रखेगा इन्वार्मेंटल चेंजेस और क्लाइमेटिक चेंजेस बहुत इंपॉर्डन फैक्टर है ठीक है यह अगले वीडियो में मैं डिसकस करने वाला हूं जब हम एक स्टेज डिसकस करेंगे प्राइमेट्स होम और हमोसेपिंस के बारे में तो इसी और यह वह इंसान था जिसकी मेंटल इबिलिटी इस काफी ज़्यादा थी यह टूल बनाता था डिफरेंट टाइप के ठीके एक्टिक्मेंट्स बनाता था यह जब और आगे बढ़ा एवलिशन हुआ यह सीधा चलने लगा और यह कहला है होमो इरिक्टस इसके ब्रेन कावर डेवलोपमेंट हुआ इसका वर्टिम्डेल कॉलं पुरी तरीके से सीधा था इसका विजन क्लियर था इसकी मैमोरी और ज्यादा शार्प थी इसके हाथ का डेवलोपमेंट काफी ज़धा हो चुगा था और ग्रैजूली इसी बात में हमने किया था कि हम कहां से आए और कैसे आए लेकिन कैसे आए ये अभी जारी है नेक्स्ट वीडियो तक तो बने रहे ये थैंक यू हेलो एवरिवान वेलकम तो मैगनेट ब्रेंस दिस इंदर विक्रम तो हीूमन एविडियो की कहानी में स्टेप बाइ स्टेप हम आगे बढ़ते जा रहे हैं लास्ट वीडियो में हमने ये फैक्ट एस्टेबलिश कर दिया हमने मतलब डार्विन साब ने कि हीूमन एविडियो कुछ एनिमल से हुआ है कई स्टेजिस इंवाल्व है इनमें आज के वीडियो की जो शुरुवात है इसमें डिसकेशन ही इसी बात से शुरू होगा कि हूमन के प्रिकर्सल कौन है यानि पूरवज एक्चल में कौन है कहां से हमने शुरुवात की वेर डूवी बिगिन हमने आखिर शुरुवात कहां से की क्या हुआ कि पिल्ड से उतरे मैदानों में आए धीरे धीरे दो पैर से चले सीधे खड़े हुए ब्रेन का डेवलपमेंट हुआ वाइस मान यानि बुद्धिमान इंसान बन गए ठीक है तो ये सारे डेवलपमेंट्स शुरू करने के पहले आपको एक इमेज दिखाता हूँ इस इमेज में आप कुछ कंपैरिजन कर पा रहे हैं क्या करिए बहुत सिंपल से कंपैरिजन करना है कंपैरिजन है आपको ये देखना है कि किस तरह से इसकल का डेवलपमेंट हो रहा है बंदर का खोपड़ी बंदर का स्कल और होमो सेपिनस का स्कल दोनों में कितना डिफरेंस है चोटा शकल यह मैं कह दो कितनी चोटी खोपड़ी फिर खोपड़ी का विकास थोड़ा सा और हुआ और हुआ और हुआ और हुआ और फाइनली इसलिए तो हमोसेपियन्स को वाइस मैन कहा गया यानि बुद्धिमान इनसान कहा गया क्योंकि actual में physical changes के साथ साथ mental abilities भी develop होती चली जा रही थी और ये mental abilities ही थी जो इनसान को बाकी सारी species से बाकी सारे animals से distinguish कर रही थी अलग बना रही थी और आपको तयार कर रही थी कि आप दुनिया को lead करें तो इसके पहले है कि मैं यह सारे changes यानि जो physical और mental लेवल पर changes हुए हैं और यह सारी stages Australopithecus, Homo habilis, Erectus, Neanderthal और Sapiens डिसकस करूँ चली यह शुरू करते हैं छोटी सी कहानी से यह कहानी इसी stage को link करने वाली है तो बात है लगबग 1959 की आज से बहुश्किल साथ साल पहले लगबग 60-61 years back था क्या आफ्रिका में यह Rift Valley आप देख रहे हैं तो इस Rift Valley के पास एक Gorge है नाम है ओदुबाई Gorge ओदुबाई Gorge में दो लोग हैं कपल है एक्चल में ठीक है मैरी और लुइस लिकी मैरी लिकी और लुइस लिकी अपनी जिन्दगी के 40 साल उन्होंने इस एरिया में ओदुबाई Gorge के पास बिता दिये क्यों क्योंकि वो कुछ important excavations कर रहे थे वो historians थे, archaeologists थे और वो कुछ excavations कर रहे थे तो एक सुबह का एक दिन का description लिखते हैं लुइस कि उस सुबह जब लुइस सोकर उठे तो उनके सर में कुछ दर्द था और वो इस स्थिति में नहीं थे कि वो उस दिन excavations पे जाएं खुदाई करने के लिए जाएं तो उन्होंने ये बहतर सोचा कि रस्ट करने अच्छा रहेगा वो रस्ट करने के लिए अपने कैंप में रुग गए और मैरी एक्सकेवेशन के लिए चली वो सो गए दीरे दीरे कुछ जब कुछ देर हुई पूरा दिन लगभग लगभग निकल गया और दिन ढलने की बात आई तो अचानक से उन्होंने आवास सुनी ठीक है लैंड रोवर गाड़ी की आवास सुनी ज हमने वो पा लिया हमने उस इंसान को खोज लिया जिस इंसान की हम इतने वर्शनों से तलाश कर रहे थे चालिस साल से तलाश कर रहे थे कौन सा इनसान था यह स्कैलेटन था और और पेटिकस का नाइटीन फिटीन नाइन जो और और पेटिकस का स्कैलेटन मिला इसको जब किया गया इसके findings की गई इसको connect किया गया कि कपका है तो पता चला कि ये actual में five point six million year back existence में था यारी लगबग के दिखते थे हो यानि कि इस तरह कि उनकी खोपड़ी दिखती थी ठीक है जिसकी कारवन डेटिंग और जिसके ट्राकिंग से ट्रेसिंग से पता चला कि ये कितने साल पुराने हैं five point six million अब यहीं से आपकी कहानी शुरू हो जाती है कि आखिर क्या हुआ australopithecus तो एक stage थी australopithecus भी develop हुए थे अपने कुछ precursors थे precursors से और उसी की तरह कुछ आने वाली species भी थी यानि australopithecus से पहले और australopithecus के बाद भी कुछ था तो एक-एक करके उन सारे stages के evolution की species को हम समझते हैं शुरूबात होती है mammals से या कह दो मैं primates से ठीक है तो primates कोन है story शुरू होती है एसी आफरिका के जंगलों से ठीक है यहाँ पर mammals की एक category है जिसे हम कहते हैं primates तो आज से लाखों साल पहले लगभग आफरिका जो की origin point है human evolution का as per the archaeologists वहाँ से बहुत सारे लोग Eurasia, Asia और दुनिया के वाकी हिस्सों में भी गए तो आफरिका में emerged हुए mammals ठीक है mammals कौन से animals है warm blooded animal है जो अपने body के temperature को अपने environment के according adjust कर लेते हैं ऐसे animals को warm blooded animals का जाता है जबाग बोन रीड की हड़ी होती है तो जिन जिन तो जो offspring होती है newborns होते हैं उनको यह milk feed करते है mammals ठीक है इनमे memory glands होती है या milk glands होती है इनही mammals की एक category थी जो बंदर की तरह दिखते थे चार पैर से चलते थे ठीक है tails पूँच होती थी लगबग बंदर ही है यह आप देख रहे हैं यह पर यह primates की categories है ठीक है primates are a subgroup of mammals तो mammals का यह subgroup है primates ठीक है यह एक larger group है they include monkey apes and humans इसमें बंदर आते हैं ठीक है copy apes आते हैं और इसी category में आगे जाके humans का भी development होगा ठीक है तो हुआ क्या आज से लगबग करोडो साल पहले लाको साल पहले कह दूमें ठीक है जब environmental changes अपने पीक पर थे अपने पिछले video मैंने discuss किया कि इस aspect को बिलकुल भी नहीं भूलना है कि human evolution में अर्थ के climatic or environmental changes का बहुत important impact है क्योंकि environmental changes में requirements change हो रहे थी इनहीं requirements की बदालत physical और mental changes भी हो रहे थे जिनका मैं अभी जिक्र करूँगा यहां पे ठीक है तो सबसे पहले develop हुए humanity अब होता क्या है actually कि देखिए जब अर्थ create हुई मैंने पहले discuss किया तो उस दोरान temperature बहुत हाई था दीर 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 टेंपरेचर कम हुआ ठीक है बारिश होई vegetation's create हुए है ना छोटे simple living organisms create हुए तो यह जो process थी यह fluctuate होती रहती थी कभी extreme rainfall रहा होता था कभी कई सालों तक Glaciation period रहता था अर्थ में बर्फ जमी हुए रहती थी कभी कई सालों तक summers का period रहता था अर्थ में और होता यह था कि vegetation's पूरी तरह से खतम हो जाते थे ठीक है यह homunity primates की category से दो group में organisms develop हुए या मैं कह दू animals जो थे इनमें जो characters develop हो रहे थे उसके basis पर इन्हें दो पार्ट में divide कर दिया गया पहला था hominoids और दूसरा था hominids hominoids कौन थे अभी यह बंदर ही है ठीक है लेकिन कैसे बंदर जिनमें पूछ भी है अभी इनका brain size small है दिमाग का size काफी small है quadrupeds हैं यानि चार पैर पर चलने वाले हैं बाइपैडलिजम इन्होंने develop नहीं किया ठीक है इनके आगे के जो हाथ होते थे four limbs और hand limbs ठीक है यह दो ध्यान रखीगा four limbs यानि आगे के हाथ और four limbs यानि पीछे के हिंडलिम यानि पीछे के और four limbs यानि आगे का तो यह जो होता था यह इनका flexible होता था competitively और यह tools का इस्तेमाल नहीं करते थे तो यह differences हो गए अब यह hominoids से advanced category है homonids की ठीक है इन्हें great app भी कहते हैं क्योंकि यहीं आंगे जाके humans के direct precursors बनने वाले हैं clear हैं तो इनमें क्या evolution हुआ इनमें क्या changes हुए च्योंकि यह पेंड़ पर रहने के लिए ज़्यादा adaptable थे लेकिन यह पेंड़ों से उतर कर plane areas में ठीक है plane areas में खुले मैदानों में रह रहे थे ठीक है उस समय requirements यह थी कि plane area पे रहा जाए क्योंकि खुले areas में आपको खाने पीने की चीज़ें ज़्यादा available है forest का धीरे-धीरे extension हो रहा होता चला जा रहा है ठीक है extinct होते चले जा तो पेंड पर सस्टेंड भी नहीं कर पाएंगे आप ज्यादा दिन तक अप्राइट पोस्चर तो क्वाडर पर्ट से क्या हुआ बाइपेडलिजम की तरफ डेवलप होगा यह तो थोड़ा सा सीधा होगा अप्राइट पोस्चर का मतलब है कि एकदम से सीधा नहीं हो गया लेकिन एपस की तुलना में या होमिनोइट की तुलना में यह थोड़ा सा सीधा था ठीक है लार्ज ब्रेन कमपरेटिवली यहां से इनका दिमाग ज़्यादा बड़ा है यानि यह कमपरेटिवली ज़्यादा मैंटली एडवांस है बाइपेटल लोकोमोशन जब सीधा होंगे वो फ्री होंगे तो मूवमिन कहां से होगा दोपैरों से होगा यानि बाइपेटलिसम सुरू हो गया इनके हाथ अलग है अब जब इनके फॉर लिंस आगे के पैर जिनका या कह दो हाथ या पैर दोनों क्योंकर दोनों का dáरा हुता था कई बार पकड़ने लिए भी ह कर रहे हैं इसलिए इनके हाथ में transformation से changes आना शुरू होंगे as per their use क्योंकि उनके uses भी different है इसलिए उनका development भी अलग तरीके से हो रहा है इसके evidences हमें ये जो कुछ भी हम discussion कर रहे हैं we have evidences of everything ठीक है hominids का hominoid और hominids में transformation changes इसके हमें earliest जो fossils मिलते हैं ठीक है ना वो अस्ट्रियपेथिकर से related हैं लगभग मैंने कहा 5.6 million years back east आफरीका में आफरीका के पूरवी हिस्से में ठीक है ना आफरीका के बाहर 1.8 million years back मिलते हैं यानि इसका मतलब सीधा सा अंदाजा लगा करते हैं आप कि इंसान के जो पूरवज हैं उनकी शुरुवात आफरीका से रिलेट होती है बाद में दुनिया के बाकी हिस्सों में movement कर गए लेकिन उनके जो fossils हैं वो comparatively नए हैं ठीक है यहां पर 5.6 million years back मिल रहा है आफरीका में और दुनिया के अब इन होमीनिट्स में आगे कुछ और transformation होने वाले थे ठीक है transformation इसलिए होने वाले थे क्योंकि अब फिर से climatic changes हो रहे थे इन climatic changes में ध्यान रखिएगा अपने आपको बचाए रखना अपने आपको sustain करना बहुत important था डार्विन की थेयोरी में एक important aspect भी था अलाकि बाद में डार्विन की थेयोरी में कुछ drawbacks आ जाएंगे लेकिन जब उन्होंने प्रोपोस किया उस समय उन्होंने एक important aspect डिसकुस किया natural selection nature में वही species sustain कर सकती है बची रह पाएगी जिसके अंदर अपने आपने adaptation होगा जो उन changed circumstances में struggle कर पाएगा ठीक है बचा रह पाएगा अपने आपको उस recording ढाल लेगा तो hominoids की further दो branches develop हो रही है और homo ठीक है अब क्योंकि इसका जो सबसे पहली बार खोज हुआ ठीक है यह आपको पता है और इसका जो नाम आता है वो इसी वज़े से आता है ठीक है क्योंकि southern part यानि जहां पर मिला वो area southern area में था ठीक है और पिथिकस यानि एप क्योंकि ये बंदर से related था ठीक है तो southern एप यानि उसकी location के हिसाब से उसका नाम दे दिया गया अब लगबग जब australopithecus मिले उस जमाने में glaciation period अर्थ में चल रहा था जब इनका comparison किया गया दूसरी species से तो पाया गया कि इनका brain और small है यानि comparatively hominids से भी smaller brain है इनका ठीक है अपनी पूरवज species से छोटा मस्तिश्क रखते हैं छोटा दिमाग रखते हैं यानि mental abilities और develop हो गई है heavier जबड़ा इनका थोड़ा सा भारी है और दाथ थोड़े से बढ़े हैं यानि अभी भी इसमें apes बंदरों के कुछ symptoms देखने को मिल रहा है especially facial level पर ठीक है और physical level पर skeletal level पर भी कह दें अब मैंने कहा कि Glaciation period चल रहा था प्रतिवी का ज्यादातर हिस्सा जो था वह बर्व से ढखा हुआ था और उसकी वज़े से क्या था temperature काफी कम रहेगा और रेनफॉल भी कम हो रहा था तो जब रेनफॉल कम हो रहा था तो वापस से फिर क्या होगा जो पेड़ है फॉरेस्ट है एक बार फिर से decline phase की तरफ जाएंगे इसकी वज़े से क्या हुआ कि दीरे दीरे Australopithecus की कुछ species हैं जो extinct होना शुरू होंगी लेकिन इन्हीं में से कुछ species हैं जो अपने अंदर नए characters develop करेंगी ठीक हैं यह species कहलाई होमो होमो man यानि Latin शब्द में होमो का मतलब होता है man अलाकि इसका मतलब यह नहीं कि women's नहीं थी females भी थी obviously लेकिन development के point of this है इसको जो नाम दिया गया है वो होमो नाम दिया गया और होमो शब्द का यह मतलब होता है man यानि modern man लगभग लगभग origin की तरफ है इस category के जो animals थे organisms थे जीव थे उनका brain काफी comparatively बड़ा है ठीक है और हम comparison करेंगे तो इनका बड़ा है ठीक है lighter jaw और इनका जो जबड़ा होता comparatively वो हलका रहता था ठीक है movement आसान है small teeth आप देखेंगे तो यह बहुत close है human beings के तो hominids और homo तो finally हम homo की तरफ पहुँच गए और इस तरीके से यह वो stage है जब इनसान लगबग सीधा हो चुका था और bipedalism उसका इतना develop हो गया था कि हाथ पूरी तरीके से transform हो चुके थे ठीक है पैरों का भी विगास proper तरीके से हो चुका था mental abilities develop हो चुकी थी ठीक है जबड़ा काफी कुछ हलका हो चुका था memory develop हो चुकी थी इसका vision का काफी शार्प हो चुका था ठीक है क्योंकि सीधा चलने की वज़े से यह दूर तक देख सकता था ठीक है कि यह है वो homo erectus पूरी तरीके से सीधा चलने वाला इंसान आप देख रहे हैं वर्टिब्रिल कॉलम पूरी तरीके से सीधी है हाथों का जो formation है वो भी देखेंगे अभी और development की phase से गुजरेगा जबड़ा हलका है लेकिन फिर भी आप देखेंगे कि इसमें changes थोड़े से अभी और होंगे ठीक है लेकिन mental abilities काफी कुछ homo sapiens के आसपास ही है ठीक है पूरी तरह से नहीं मिलती है लेकिन काफी कुछ इसी के आसपास है चलिए तो hominates लागात करेंगे हैं यहां पर और होमो यह इसी homonates की branches थी जो हमने पिछली स्लाइट में देख लिया brain capacities जो थी homonates की वो धीरे धीरे बढ़ रही थी अब लगभग 2.3 million years back जब यह glaciation period था तो इन्होंने tools बनाने शुरू कर दिये ठीक है जब यह tools बनाना शुरू करेगा तो इस category के इंसान को हम कहेंगे homo habilis और इस तरीके से करोडों साल के बाद homo homo nits में homo erectus आ गया और धीरे धीरे यह आफरीका के दूसरे हिस्सों की तरफ migrate करना शुरू कर देगा ठीक हैं migrate करने के साथ सान कुछ और natural forces हैं जिनको यह master करना शुरू करेगा जिनमें सबसे important चीज़ होगी fire यानि आग को control करना तो इस तरीके से लगबग लगबग हमने वो development देख लिया जिस development के तरू इंसान precursors यानि प्राइमेट्स से homo sapiens तक पहुँचेगा लगबग homo sapiens तक पहुँचेगा ठीक हैं तो चलिए हम जल्दी से summarize कर लेते हैं जितना भी हमने आज पढ़ा ठीक है जो टूल बनाता था comparatively mental abilities ज्यादा थी ठीक है इसलिए इसे नाम दिया गया the tool maker इंसान the tool maker man ठीक है उपकरन बनाने वाला इंसान इसके evidences मिलते हैं homo etopia में जगह है आफरीका में homo ठीक है और दूसरा आफरीका में ही तंजानिया में जो हमने डिसकस किया ओ दुबाई गोर्च तो वहां से भी हमें homo habilis के evidences मिलते हैं homo erectus the upright man जिसके vertebral column straight था जो सीधा चलता था इसके evidences हमें आफरीका और इशिया दोनों जगहों से मिले हैं अलग अलग जगहों से ठीक है homo sapiens the wise man यानि दिमान इंसान ठीक है इसके बाद homo sapiens की ही कुछ अलग अलग varieties मिलती हैं जो दूसरे continent या दूसरे area से मिलती हैं क्योंकि यह वस पर्टिकुलर जगह पर पहली बार मिली इसलिए उनका नाम अलग अलग रख दिया गया जैसे homo hedalbergenesis यह hedalberg जर्मनी में जगह है जहां से found हुआ इसी विरिस का नाम रख दिया गया होमो सेपियंस की ही एक अलग इस्पिसीज है इंसान इंडिया में रहते हैं तो इंडियन्स कहलाते हैं औस्टेलिया में रहते हैं अमेरिका में रहते हैं तो एक ही इंसान ठीक है कुछ फिजिकल अलग अलग है वहां की क्लाइमेटिक सिचूइशन के एकॉर्डिंग उनकी इसलिए नाम अलग अलग है हमो नियंदर थैलेंसिस यह नियंडर वैली में डिसकवर हुआ ठीक है हमने नियंडर वैली लास्ट वीडियो में डिसकूस में तो इस तरीके से आज हमने वो question का answer पा लिया where do we begin हमने शुरुवात कहां से की कैसे पेड़ों से उतर कर हम बुद्धिवान इंसान तक पहुंचे story of human evolution का part 1 लगभग complete है इसके कुछ parts जैसे positive feedback mechanism, peopling of the world और उसके बाद फिर story of human evolution part 2 discuss करेंगे अगले videos में तो आज के वीडियो में हम एक concept discuss करने वाले हैं यह concept है positive feedback mechanism यह concept जो है वो story of human evolution के continuation में ही है ठीक है यानि की story of human evolution जो है जिसमें अभी तक आपने क्या-क्या सीखा है पहले आपने सीख लिया यह theory established कर ली कि humans जो है modern humans जो है वो से डेवलप हुए है ठीक है यानि कुछ बंदर की तरह अनिमल से डेवलप हुए है और दूसरा concept हमने यह भी समझ लिया है कि इंटर मीडिटरी जो स्पसीजिस हैं प्राइमेट्स है हमोनीट्स है हम अस्ट्रलप्रिटिकर से हैं होमो एरेक्टर से हैं होमो से इस सारी स्पसीजिस कौन-कौन से characters रखती थी clear है और किस टाइम पर थी अब positive feedback mechanism आपको एक interrelation देने वाला है कि इन स्पसीजिस से जिन से human modern human develop हुआ है तो particular time पर जब एक character develop हो रहा था तो वह एक character किस तरीके से दूसरे character को भी development में help कर रहा था ठीक है positive feedback mechanism सिर्फ history में नहीं है positive feedback mechanism एक ऐसा concept है जो कहीं भी apply किया जा सकता है यह specially science में apply होता है जहां पर कोई भी एक input या system का कोई एक step दूसरे step को influence करता है और positively influence करता है positive output देता है ठीक है तो चले discuss करते हैं positive feedback mechanism तो लिखा हुआ है आपके समझने के लिए the arrows pointing away from a box indicate how development mentioned in the box influenced other process यानी की यह जो arrows है तो outward arrow यह शो कर रहा है कि इस box से उस box में influence हो रहा है और उस box से इस box में influence हो रहा है यानि यह character इसको भी influence कर रहा है और यह character इसको भी influence कर रहा है interrelation एक एक character जब human being का develop हो रहा है तो दूसरे character को जो है वो कहीं न कहीं motivate कर रहा है और वो दूसरा character फिर इस पहले character को कहीं न कहीं positively motivate कर रहा है यहीं है positive feedback mechanism ठीक है एक दूसरे को positive feedback दे रहा है अलग अलग characters तो शुरुबात करते हैं हम यह दो interrelation से upright walking सबसे पहले जब इनसान ने सीधे खड़े होके चलना शुरू किया होगा आपको यह concept ध्यान में बिल्कुल रखना है यह positive feedback mechanism पढ़ते टाइम पे कि human evolution जब हो रहा था इसको ignore नहीं करना है उस दोरान environmental changes बहुत पीक पर थे मैंने glaciation डिसकस किया था लास्ट फेज में लास्ट वीडियो में ठीक है यानि इन्वाइमेंटल और क्लामेटिक जो changes हो रहे थे उसकी वज़े से vegetation आसपास की surroundings भी चेंज होती थी और इनी surroundings का जो उस ताइम पे species थी उनकी daily routine उनके life characters पर भी फर्क पड़ता था वो नहीं habits develop कर रहे थे ताकि अपने को change environment में अड़ाप्ट कर सकें तो जब वो सीधा खड़ा होके चलना शुरू करेगा अप्राइट वाकिंग होगी और उसके जो दो हाथ होंगे वो free होंगे थीक है तो अब क्या करेगा यह नए नए टूल्स बनाना शुरू करेगा ठीक है यह दो हाथ ऑफिस वात है दूसरे काम में लगेंगे टूल्स बनाना शुरू करेगा ठीक है फिर caring infants नवजात शिश्टू जो है बेबीज हैं उनको hold करने उनको carry करने में वहात इस् तो अब उनकी एनरजी भी स्थीव हो रही है ठीक है तो अपराइट वॉकिंग इन चीजों को प्रमोट कर रहा है और जैसे जैसे यह इनसान में कि वह है ब्यूच्वल हो रहा है अपने सिर्फ दो पैरों से चलने के लिए और उसके दो फ्री हो रहे हैं ठीक है वैसे उसकी अपराइट वॉकिंग भी इवाल वरी डेबलफ हो रही है तब लगों कुछ सालों में सीधा नहीं हो गया लाखों साल लगे वर्टिबल कॉलम को सीधा होने में होमो इरेक्टस बनने में कितने साल लगे मिलियंस ऑफ यर्स लगे सिर्फ होमो इरेक्टस बनने में तो अप्राइट जब पहली बार सीधा खड़ा हुआ तो इस तरह के एक्टिविटीज होई और दीरे दीरे यह एक्टिविटीज अप्राइट वॉकिंग में और हेल्प कर रही ह है तो क्या होगा उसके ब्रेंज का साईज उनक्रीस होगा आपने चोटे बच्चों को देखा ब्लोंक्स खेलता है तरह-ठरह की एक्टिविटीज करते है इनक्टिविटी इस से क्या होता है उनके इस तरह से ब्रेंट की शार्पनेस बढ़ती जितनी मेंटल एक्टिविटी जैसे आपने देखा सुडोकु सॉल्व करते हैं लोग क्या ब्रेंट एक तरीके की तो आप जितनी ज्यादा मेंटल अक्टिविटीज करेंगे टूल मेंगें उसको दिमाग लगाना होता था वह शार्प शार्प हो रहा थे ब्रेंटीज को और रिए उसकी और जादा बढ़ रहे है ऑगे ब्रेंड का डिलूप्मेंट में में ? यानि अव दूर तक देख सकता है वो इनसान क्योंकि सीधा खड़ा हो रहा है तो ब्रेन भी डिवलप हो रहा है आई साइट डिवलप हो रही है उसकी तो विजुल सर्विलेंस बढ़ रहा है उसका लॉंग डिस्टेंस वाकिंग ठीक है जब हातों के सारे चलता था तो उतनी दूर तक नहीं भाग पाता था है अब पैरों के सारे वह ज्यदा लंबे दूरी तक सफर तै़ कर सकता है ठीक है और उर हंटिंग में भी is called मिल रही है ठीक है क्योंकि इसके 2 हाथ फ्री हो रहा है ठीक है निमाग का एबलिटी बढ़ रहा है अब यह प्लैनिंग के करके हैंटिंग कर सकता है है धीक है यान एक planned hunting और पहले की hunting में ड़िफरेंस था ज़्यरेश ज्दा productive hunting हो रही है उसकी अब यह चीज फिर से कहीं से related है यहां आप देखेंगे कि सारे character जो है वो क्या हो रहे हैं एक दूसरे को in tarrilate कर रहे हैं एक character हो रहा है तो वह दूसरे character को influence कर रहा positively और इस तरीके से overall interaction जो है सारे characters का वो human evolution में physiologically psychologically और mentally help कर रहा था तो positive feedback mechanism simply traits का characters का interrelation है जो एक दूसरे characters को positively influence कर रहे हैं hopefully आपको समझ में आ गया होगा इस वीडियो में इतना ही बने रहे हैं हमारे साथ तो हमारा discussion का topic जो है वो है peopling of the world यानि particular time frame में दुनिया में कैसे इंसान spread हो रहा है कैसे उसकी population जो है वो increase हो रही है तो particularly यह timeline है actual में जिस timeline में हम तीन चीज़ें देख रहे हैं when कब where कहां और who यानि particular time period पे किस जगह पर कौन सी species human beings की spread हो रही है या available है ठीक है अभी तक हमने यह बहुत अच्छे से समझ लिया है कि कैसे हुआ human development किन-किन stages के तुरू हुआ तो यह जस्ट एक timeline है आपके याद रखने के लिए ताकि आप years को incidents से बहुत अच्छे से connect कर सकें और memorize कर सकें इसको ठीक है तो कब five point one million years ago mya stands for million year ago तो five point five to one million year ago ठीक है पचास लाग साल से एक लाग साल तक दस लाग साल तक सौरी पचास साहारन इलाके में Australopithecus early homo और homo erectus के evidences हैं हमारे पास यानी five to one million years back we have evidences of Australopithecus early homo and homo erectus where in sub-saharan आफ्रीका तो हमें याद रहेगा कि इस पर्टिकुलर टाइम पीरिड में इस जगह पर कौन था इस तरह का अनिमल था फिर one million year to forty thousand years back one million years back to fourteen thousand years back in Africa Asia and Europe तो आफ्रीका से अब दीरे-दीरे humans migrate करके पहले North फिर पहले West Africa फिर North Africa फिर Europe और Asia की तरफ migrate कर रहे हैं तो इस जगह पर आफ्रीका एशिया और Europe में इन मिड लाटिटूट्स ठीक है मिड लाटिटूट्स वाले एरियास में कौन होमो एरक्टस आर्केक होमो सेपियंस नियू इंडर्थल होमो सेपियंस और मॉर्ण हुमन यानि एक्चल मैं कह दूं तो लगभग लगभग modern stage का जो human being है वो spread हो चुका था वन मिलियन इयर से लेके 40,000 इयर्स के बीच में फिर है 45,000 इयर्स एगो लगभग 45,000 साल पहले क्या development हुआ ऑस्ट्रेलिया में हमें कुछ evidences मिलते हैं modern humans के ठीक है यानि अब humans southern part में आस्ट्रेलिया की तरफ क्या हो रहे थे दीरे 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 इन्हाबिट हो रहे थे वहां पर population increase हो रही थी फिर है 40,000 इयर्स एगो टू प्रेजंट लगवक 40,000 साल पहले से लेके आज वर्तमान तक इस समय तक प्रेजंट इयर्स तक ठीक है यरॉप इन हाई लाटिटूट्स एन एसिया पैशिफिक प्लैंट ठीक है इन एरियास में लेट नियंडर्थल और modern humans के evidences मिलें फिर दीरे इसी टाइम फेज में हमें नौर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के डिजर्ट एरियास में और रेन फॉर्स्ट एरियास में भी यूमन्स के evidences मिलते हैं नियंडर्थल और modern humans के evidences मिलते हैं तो इस तरीके से जो important human species हैं या intermediate species हैं ठीक है और से लेके homo sapiens के बीच की यह बहुत important link है अलग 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 तो इनका distribution कहां कहां पर है और किस particular time period पर है तो आपको बहुत आसानी से इस टेबल को देखने से याद हो जाएगा ठीक है तो मेरा purpose सिर्फ इस वीडियो में आपको peopling of the world को memorize करवाना था particular years के साथ locations के साथ और उन species के साथ thank you hello everyone this is अंदर विक्रम welcome to magnet brains तो इस topic में हम क्या discuss करने वाले हैं हमारा discussion का topic है story of human evolution part b story of human evolution का part a जो हमने अभी finish किया है उसमें precursors के बारे में discussion किया था precursors को ने यानि आज के इंसान के पूरवज तो पूरा का पूरा पार्ट precursors को dedicated था पूरवजों को dedicated था लेकिन story of human evolution का जो second part है वो किसको dedicated modern human beings को dedicated है अब homo sapiens तो बन गए तब homo sapiens के life pattern को study करने वाले हैं इस वीडियो में शुरुबात यहां से करने वाले हैं upcoming कुछ videos हैं उनमें हम study of human evolution को completely cover करेंगे तो क्या-क्या discuss करना उसका एक overview आपको समझ लेना चाहिए आज के session में सिर्फ इस चीज के बारे में discussion होने वाला है लेकिन यह पूरा chapter जो है वो किन-किन aspects को cover करेगा तो सबसे पहले एक debate है एक doubt है लोगों के scientist के दिमाग में वो हम discuss करेंगे ठीक है the issue of place of origin of modern humans has been much debated homo sapiens तो बन गए ठीक है हमें पता चल गया कि आफरीका में उनके पूर्वर्स थे और वहां से देरे-देरे different different stages के तुरू human modern human existence में आ गया अब exactly modern human का place of origin जो है वो क्या था और वो दुनिया के बाकी हिस्सों में कैसे कैसे जो है वो scattered हुआ spread हुआ लास्ट वीडियो में आपने एक time line भी देखी है पीप्लिंग ऑफ द वर्ल्ड जिसमें अलग-अलग time period पर अलग-अलग पुराने समय से लेके अभी तक का जो इंसान रहा modern human हमारा जो homo sapiens है जिससे हम आज के advanced 21st century के human being evolve हो रहे हैं ठीक है उसके खाने पीने के patterns क्या थे ठीक है तो हम थोड़ा सा depth में जाके इसको समझेंगे यहाँ पर उनके patterns को study करेंगे evidences from trees to caves and from caves to open air sites तो कैसे पेड़ से गुफा और गुफा से खुले मैदानों में आया उसका pattern study करेंगे ठीक है mode of communication कैसे language develop हुआ होगा कैसे arts painting जो है वो क्यों करता था actual में हमने painting तो देख लेकिन करता क्यों था उसके पीछे भी कुछ ने कुछ तो reason होना चाहिए तो mode of communication language और आर्ट्स के बारे में discussion करेंगे और फिर एक comparison होगा यह comparison हमारा जो है वो आपको theory of evolution वाला वीडियो याद होगा जिसमें हमने के development को कुछ link कर सकती है कुछ बता सकती है तो modern tribes यानि की present tribes जो है उन प्रिजेंट tribes को हम पास्ट से पास्ट के इस से करेंगे तो आज के life pattern को पुराने life pattern से compare करेंगे और इस तरीके से हमारा story of human evolution का part भी भी complete होगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले issue of place of origin से यह जो debate है इस debate को solve करने के लिए scientist ने दो अलग-अलग opinions दियें ठीक है तो opinions जो है वो इस चीज से related है कि क्या single center of origin था या multiple center of origins थे यानि जो modern human sapiens है उसका place of origin एक है या अलग-अलग जगह पर यह homo sapiens जो है वो origin हुए है particularly clear है तो एक model कहता है original continuity model और एक कहता है replacement model ठीक है अब हम समझते है original continuity model और replacement model क्या कहते हैं तो यह देख रहे हैं आप यह एक flow chart है original continuity model और replacement model का ठीक है तो सबसे पहले इसमें हम समझते हैं replacement model को replacement model कहता है कि आज के जो modern homo sapiens है यह archaic homo sapiens यानि अपने जो पुराना precursor था यानि था modern man लेकिन आज से 200 साल 300 साल पहले भी था तो वो archaic homo sapiens जो है वो आफरीका में develop हुआ ठीक है यह तो clear है अब आफरीका से फिर आगे जब उसकी species बढ़ी तो हुआ क्या replacement हुआ यानि पुरानी species खतम हो गई और उस पुरानी species को modern species ने replace करना शुरू कर दिया तो बाकी continents में जो आज species हैं human beings की homo sapiens की वो नई है पुरानी species के comparison में नई species ने पुरानी species को क्या किया रिप्लेस किया है ठीक है और यह जो model है यह बखाएदा genetic और anatomical researchers पे बेस्ट है ठीक है तो यह क्या कहता है replacement क्यों को suggest करता है या replacement को establish करता है कि पुरानी species जो है उसको नई आने वाली species ने दीरे दीरे करके replace कर दिया तो यह पुराना अब existence में नहीं आप सिर्फ नए existence में और इस तरीके से दुनिया के बाकी हिस्सों में यह spread होते चले गया यह एक point of origin बताता है और बाकी क्या कहता है कि बाकी जो है उस point of origin से आगे से origin तो हुए clear है point of origin एक था अफरिका लेकिन उसके बाद क्या हुआ यह अलग-अलग parts में scattered हो गए बढ़ते चले तो आप देखेंगे जो different branches हैं ठीक है यह यह शो करना चाहरी है कि human beings जो है यह क्या हो रहे है एक point of origin से आने के बाद replace नहीं कर रहे हैं एक दूसरे को बलकि क तो अलग-अलग species हैं या मैं कहते हूं कि अलग-अलग Continent में इंसान ही है अमेरिका में इंसान है इंडिया में इंसान है हम अपने आपको इंडियन कहते हैं और अलग-अलग जगह पर चले गए हैं इसमें कोई ही रिप्लेशमेंट नहीं हुआ हैं वही स्पसीजी भी हैं अभी ठीक है थोड़े बहुत चेंजिस हो रहा है हमारे में अलग अलग तहीं तो अलग-अलग ओपीनियन अभी चलता है और इस तरीके से हमने पहला जो वीडियो था आज का वो इस चीज को डेडिकेट कर दिया कि डाउट्स क्या है और वो डाउट्स से रिलेटेड अलगलग कंसेप्ट क्या है अब हम एक एक करके उन सारे पॉइंट्स को डिसकस करेंगे अब कमिंग वीडियो में जिनको हमने अभी जिनकी जिस्ट देखी है यह जिनको अभी डिसकस किया था जिनकी आउट्लाइन डिसकस करेंगे तो बने रही है हमारे साथ थैंक यू तो हम डिसकस कर रहे हैं story of human evolution और अब हम लगबग लगबग उसके conclusion पार्ट के तरफ जा रहे हैं अभी तक हमने story of human evolution में जो कुछ भी discuss किया उसमें क्या होता था skeletals मिलते थे आपको या skeletal fragments मिलते थे आपको या तो कंकाल पूरा हड़ी का धाचा मिलता था या उसकी कुछ parts मिलते थे लेकिन अब आपको कुछ दूसरे aspects समझाये जाएंगे जिन aspects से आप उस human development की story को relate करने वाले तो scientists जो हैं इस discovery में बहुत सारे अलग-अलग aspects को भी खोशते जा रहे थे अभी तक सिर्फ book में क्या focus किया गया था skeletal remains को है ना so far we have been considering the evidences of skeletal remains लेकिन अब क्या है now there are some other aspects कुछ दूसरे पहलू भी हैं जिन पहलू को हम देखने वाले हैं तो यह पहलू कौन-कौन से हैं कैसे वो food इकठा करता था अपना खाना कैसे इकठा करता था इसके evidences मिलें किन-किन चीज़ों को अपने खाने में include करता था तो इसके evidences कौन-कौन से location से मिलने वाले हैं फिर कैसे paint से जब नीचे आया क्या कोई evidence है हाँ जी है आज हम देखेंगे evidence फिर उसके बाद language develop करेगा communication develop करेगा और भी कई सारी चीज़े हैं यही वो अलग-अलग पहलू है जिनको हम देखते हैं तो सबसे पहला जो है वो ways of obtaining food किन-किन तरीकों से early man अपने food को arrange करता था तो आये चलते हैं उन तरीकों क सबसे पहले देखते हैं तो यह तो हमें पता है कि early man जो है वो एक कोई तरीके से food arrange नहीं करता था पॉसिबल भी नहीं है उस जमाने में agriculture तो अभी डबलोप हुआ नहीं है और agriculture डबलप हुआ नहीं है तो आपको अपने आपको sustain करने के लिए बहुत सारे तरीकों से खाना डूना पड़ेगा अब जानतों बचानी ही है उस दोरान तो हमारे पास gathering के evidences हैं gathering का मतलब क्या होता है simple to collect इकठा करना यह ना gather करना food items को अब कौन कौन सी चीज़ें वो collect करता था foods such as seeds यानि कि कुछ seeds ऐसे होते थे कुछ plants के seeds होते थे जिनको वो consume करता था ठीक है nuts और berries fruits and tubers तो clear है कि plants के वो edible parts जो easily available हो जाते हैं उन easily available plant parts को वो consume करता था काता था ठीक है tuber का मतलब हो गया जैसे जड़ें वगेरा जैसे शकरकन तो आज भी खाते हैं आप रेलेट कर सकते हैं तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें उस जमाने में abundance में होती थी अलग-अलग जगों पर available हो जाती थी और scientist का यह observation है कि early man actually पहले gathering ही करता था majority of food items वो gathering से अपना achieve करता था और फिर जब किसी जगह पर नहीं available है यह तो फिर वो क्या होता था हंटिंग की तरह move करता था ठीक है आचा एक बहुत important aspect है इसमें carbonization carbonization क्या है अब plants उसके food का source थे यह हमें evidence कैसे मिला है इसके evidence थोड़े से rare हैं लेकिन मिले जरूर है ठीक है carbonization की process तो कुछ-कुछ जगह पर यह carbonization की process जो है वो हुई है जिससे हम evidence मिल गया लेकिन यह भी बहुत ज़ादा नहीं है इस अब carbonization का मतलब है कि जो plants होते हैं आपको पता है हर living organism में कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-क क्या हमारी body organic substances से बनी होई है तो जो organic substances होते हैं यह दीरे-दीरे-दीरे-दीरे क्या होता है transform होता है burn होता है तो यह carbon में convert होता है आप किसी भी particular plant को जब आप जलाएंगे तो वह उसमें से carbon content बनेगा उस carbon plants को utilize करता था clear है ना आई होप carbonization आपको clear हो गया हमारे पास clear cut evidences है कुछ जगों पर जहां पर plant remains burn है जले हुए हैं ठीक है हो सकता है fire के आसपास उसने अपना food arrange किया होगा clear है चलिए तो दूसरा है hunting hunting क्या है simple animal को किसी भी animal को मारना तो हमारे पास evidences हैं किसके planned hunting के एन बुचरी ठीक है animals को उसको काटना ठीक है और अपने हिसाब से उसको consume करना तो बॉक्स ग्रोब है सदर्न इंग्लैंड में और शोनिंगन एरिया है यह जर्मनी में है तो इंग्लैंड और जर्मनी यह दो ऐसे places हैं जहां पर हमें किसके planned hunting evidences मिलते हैं भी planning क्या है तो एक होता है कि unintentionally आप मार दो intentionally मारो लेकिन अकेले जाके लेकिन दूसरा तरीका क्या हो गया चलो भाई आज शिकार करते हैं इस particular animal का आज तो इसकी फीस्ट होने वाली है तो आप क्या किये आप चार-पांच लोगों का गुरुप बनाया आपने आपने एरिया किया कि अच्छा एनिमल कहां आता है वह रिवर बॉड़ी है उस रिवर बॉड़ी के पास में particular animal आता है क्योंकि पानी पीने तो आए गई सही अब आपने उसको एंबुश किया है ना यानि आपने उसको टारगेट किया कि particular टाइम पर या दिन भर किसी भी दिन आएगा वो किसी भी टाइम आएगा वो उसको हंट करेंगे तो यह हो गया है प्लांट हंटिंग ठीक है तो हमें प्लांट हंटिंग के एविडेंस मिले हैं वहाँ पर क्लिय के ता था फार जिंग का मतलब होता है वह जल डूरत की तलाशना या भूजन की तलाश में यहां वहाँ घूमना इसक्रा प्ल्रूजिंग कह सकते हैं की फौरजिंग आ सबरूश का नािटिंग रहूं और तरीक weddings को हमें सब्सक्रांट थे क्लियर हैं प्लीजिंग चानों कर पर उसके temporary shelters हैं early man के वहाँ पर आपको fish bones मिली हैं मचलियों की हड्या मिली हैं इनको consume किया होगा उस particular time frame में इसलिए उनके evidences मिल रहे हैं तो यह different ways हो गए जिनके तुरू हम उस story को relate कर सकते हैं modern human being की ठीक है ग्रैजली धीरे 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 advancement भी कर रहा है तो एक तरीका हो गया अब दूसरे तरीके की तरफ मूफ करते हैं from trees to caves to open air sites तो modern human being जो है वो trees से अब cave की तरफ आ गया trees से उतर गया यह तो हमने पहले देख लिया clear है अब वो caves और या open air sites पर रह रहा है इसके भी कुछ evidences होंगे है न हाँ है तो हमारे पास evidences हैं लगबग four lakh thousand years back and one lakh twenty five thousand years back हमारे पास बहुत सारे ऐसी caves हैं ठीक हैं जिन जिन से हमें पता चलता है कि यहां पर इंसान रहता था caves और open air sites दोनों है तो पहले हम caves के बारे में बात कर लेते हैं लजारेट cave है यह सदन फ्रांस में है यहां पर आपको 12 by 4 मीटर का एक shelter मिला है ठीक है और वो कैसे बना है वो cave wall के adjacent बना हुआ है ठीक है माल लिजए यह cave है तो इसी cave wall के adjacent इससे जोड के क्या बनाया गया है एक temporary shelter बनाया गया है 12 by 4 मीटर का shelter बनाया गया दूसरी interesting चीज़ क्या है इसमें 2 hertz भी मिले हैं यह क्या है अंगीठी जैसा आप कुछ मान सकते हैं जहां पर उसने आग जलाई होगी clear है तो जैसे हम अंगीठी जलते हैं अपने protection के लिए या heat के लिए तो यहां पर उसने क्या है अंगीठी बनाई है तो अभी मैं आपको केव के example भी दिखाने वाला हूं images भी दिखा देता हूं जिसे आपको आसानी से relate हो जाए clear है तो 12 by 4 मीटर की लजारेट केव जो है वो है और यहां पर हमें 2 hertz भी मिले है इसका मतलब fire को वो properly control करता था यह हर example है इस चीज़ का कि humans have been learning to control the fire है ना वो क्या सीख रहे थे उस समय तक आग को कैसे control करना है क्योंकि आग बहुत important aspect है आग से ना सिर्फ वो अपने food को roast कर सकते हैं या comparatively bake कर सकते हैं या comparatively उसको खाने लाइक बना सकते हैं अपने आपको protect कर सकते हैं दूसरे animals से है ना इसके अलावा और भी कई तरीके के काम आग से होते थे तो आग का proper control हमें यहां पर मिल रहा है फिर है दूसरे food sources जैसे vegetable seeds nuts bird eggs और fresh seeds तो यह भी हमें उस cave में मिले हैं यानि आपको vegetable seeds मिले हैं ठीके nerds मिले हैं पक्षियों के अंडे मिले हैं और मशलियों की हडियां मिली हैं तो यह सारे evidences आपको इस cave से मिले हैं वो temporary shelter रही होगी क्योंकि हमें बहुत अच्छे से पता है seasonal changes होते रहते थे अब इन seasonal changes में कई बार ऐसा situation आता था कि वह move नहीं कर सकता था यहां उसे एक जगे रहना होगा अब वो temporary shelter बना रहा है ऐसी caves में और वहाँ पर अपने खाने पीने की चीज़ नहीं कठा कर रहा है और इस तरीके से अपनी life को sustain कर रहा है दूसरे aspect की तरफ चलते हैं दूसरा aspect जो है वह यह है दूसरा aspect नहीं यह trees और caves में ही continuation है हमाई कुछ और जो examples मिलने वाले ठीक है किलोंबे तो यह एक जगह है Kenya में ठीक है तो किलोंबे यह किनिया में जगह है इसके अलावा दूसरी जगह है और और किसायल यह भी Kenya में है तो आफरीका में यह दो जग और लगवक 5,008,009 साल पहले और गेंसेाल तो यह दू जगें के लोग से यहां पर हमें के और मिलें अचा यहां पे यहां पर इंट्रेस्टिन चीज मिली हैं कि बहुत सारे एक professionals मिलें हैं ठीक हैं आडिफेक्ट क्या होते हैं इंसान के दौरा बनाई गई अलग-अलग चीजें जो उसके इस्तिमाल में आई हो ठीक है आर्टिफैक्स ऑब्जेक्स की वाल्स पे खुरच के कुछ इंग्रिविंग की गए ठीक है इसकल्प्चर्स बनाएं चोटे-मोटे तो इस तरीके से आर्टिफैक्स हमें कई जगों पर मिले हैं और दो इस्पेशल जगें हैं जो यह ट्रेस करती हैं ठीक है सात लाग साल पहले और पांच लाग साल पहले क में हैं कुछ ऐसी जगें हैं जहां पर एम डेन्स मैं बहुत ज्यादा मात्रा में बहुत ज्यादा आमाउंट मैं आपको आठिफैक्स मिले हैं और कुछ इसी साइटिस तो उसने ज्यादा वक्त बिताना वहां पर ठीक समझाओ कुछ जगह पर जहां कम रिसोर्स मिले हों वहां पर उसने कम वक्त बिताया हो तो यह चीज़ प्रूफ करती है कि हाव मतलब साइंटिस्ट का एक क्वेस्चन है उसको यह एड्रस कर रहा है कि हाव डिज टूल्स आर्टिफैक् क्वेस एक जगह पर कैसे स्टयब्लीश हुए तो answer सिंब्ल सहाई कि ऑपिस्टि पर मर्टिकूलर टाइम पर ज़्यादा समय बिताया इसलिए वहां पर ज्यादा आटि पाय्ठ्ट अऔर परक्रप्लेस पर कंस हम इच्थ इसलिए महां पर कम अरडिफैक्ट थे तो ये question जो है वो address हुआ इस aspect का आगे बढ़ते हैं अगला मैंने का था एक image है हमारे पास जिसकी आपको एक site मिलने वाली है चलिए तो तेरा माटा ठीक है ये भी Southern France में एक particular कह दें आप temporary shelter है ठीक है तो यहां आप देख सकते हैं how beautifully they have constructed कितनी सुंदरता से उन्होंने बनाया हुआ है ठीक है ये wooden structure है लकडियों को इकठा करके इस तरीके से और देखेंगे wooden pillars भी है यहां पर यह हर्थ मैंने हर्थ का नाम लिया था तो यह वो जगह है जहां पर उसने fire जलाई हुए गी ठीक है तो यहां पर इस जगह पर उस कितनी सुंदरता से कितने अच्छे तरीके से इस एरिया को इस temporary shelter को बनाया गया स्टोन लगा कर इन पर्टिकुलर जो वुड़ स्टिक्स हैं लकडियां है इनको सपोर्ट दिया गया है ठीक है इनको fix किया गया है तो यह फ्लिमसी शेल्टर जो है घास पूस की लकडियों की जो बनी हुई shelter है चाया है यह हमें मिलती है कौन सी जगह से तेरा अमाता नाम की जगह से यह कहा है Southern France में ठीक है जैसा मैंने कहा with roof of woods and grasses गास पूस की बनी हुई यह चोटी सी टूटी-फूटी सी जोपड़ी है clear है यह भी indicate करती है कि short term या seasonal settlement रहा होगा यानि जब particular season change होगा और उस season में movement easy नहीं रहा होगा climatic conditions extreme रही होंगी इस दोरान उसने temporary shelter बनाया तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि धीरे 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 कैसे human being modern human being एक तरीके से एक पर्मानेट या settled life के तरफ मूव कर रहा है उसे requirements feel हो रही है इस चीज की कोई place होना चाहिए कोई जगे होनी चाहिए जहां पर वो रह सके हैं चलिए तो ये दो तीन चीज़ें देख ली हमने अभी तक दो चीज़ें देखी पहला क्या था obtaining food अलग अलग तरीके से जो खाना अप्टेन किया होगा उससे evidence मिले हमें उसके life pattern के दूसरा गुफाओं में और open air sites में जो रहता तो वहां पर जो आटिफैक्स में उससे हमें उसका life pattern पता चला तीसरा आता है making tools तो दो changes थे आपने story of human evolution में बहुत अच्छे से समझ लिया है कि physiological और neurological दोनों तरीके changes हो रहे थे क्लामेटिक जो changes थे उनकी requirement यह थी कि अगर इंसान इस तरह के नए adaptations नहीं लेके आएगा तो क्या होगा या तो एक्स्टिंक्ट हो जाएगा ठीक है अब क्या है इसमें बड़ा important factor क्या है immunity factor those who have strong immunity they will survive तो जिनकी immunity प्रत्रक्षा तांतर अच्छा मजूबत है वह survive कर रहा है लेकिन comparatively जिनका weaker है वो क्या है इधर they are suffering from fever और इस तरीके से और ultimately some of them are dying ठीक है तो हमेशा हर phase में ऐसी situation बनती है हो सकता है उसमें ऐसी कुछ situation थी हो सकता है क्या थी ही क्योंकि उसमें तो ज्यादा extreme climatic conditions थी और उन extreme climatic conditions में human beings को sustain करने के लिए कुछ नए adaptation's develop करने होते थे clear है तो उन adaptations में physiological changes भी आते थे उनके body के भी changes आते थे और neurological changes भी आते थे यह neurological जो थे वो उन्होंने उन्हें skill बनाया किदर हाथों का इस्तिमाल करने के लिए और इस तरीके से जो हाथों का इस्तिमाल थुआ उससे उन्होंने क्या किया कुछ था या और्लियस टूल के जो किसे मिलते हैं आपको आप कंफ्यूज मत होईएगा ठीक है क्योंकि और से ही क्या हुआ था एक तरीके से या मैं कह दो हमो निट से ही और होमो डेवलप हुए थे तो और होमो में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है इसके बात कि जो होँगे इरेक्टर समोसेपिंट वो कमपरेटिवली शार्प टूल इस्तिमाल करेंगे तो टूल के बनावट में डिफरेंस है लेकिन टूल सिस्तिमाल ऑस्टिलोपेटिकस भी करता था इसलिए मैंने का अर्लियस्ट स्टोन टूल जो है आपको इसके बने हु अर्लियस्ट टूल का एविडिंस कहां से मिलता है ए Ε्टोपिय और केनिया आफरिका में यह दो जगह हैं जहां से हमें पुराने सबसे पुराने रैप्के जो टूल से हुनका एविडिंस मिलता है आचा इन अर्लिय टूल में क्या ओटा था चौपर काटने वालकुछ एक इ एरिया है वहाँ से आप पत्थर उठाएगा वह पत्थर आपको कुछ ऐसे मिलेंगे जिनको अगर आप तोड़ेंगे दूसरे पत्थर से तो बड़े शार्प एजिस के साथ तूटेंगे तो यह जादा तर रिवर बॉडिस के पत्थरों को क्या करते थे तोड़ते थे और उनको इस तरीके से चिसल्ड करते थे उनको इस तरीके से छीलते थे तोड़ते थे कि वो शार्प एजिस में निकलते थे तो चौपर मतलब काटने वाला इंस्ट्रुमेंट हो गया हैंड एक होता था उनके पास हाथ से पकड़के उसको कुलाडी के तरह का शेप देते थे ठीक है इस पियर तो एक स्ट्रक्चर होता था जिससे वह क्या होता था एक शार्प स्टोन या वुड़न लाइक स्ट्रक्चर को तो कर सकते थे ठीक है फिर बोज और तो यह तो बोज और यह तो हमने सुन रखा है एक और टेक्निक होती थी जिसके तुरू नाइफ चाकू की तरह के कुछ structure बनाते थे जिन्हें हम पंच ब्लेड टेक्निक कहते थे अब इसमें क्या करते थे वह एक चुई करत थे ठीक है अब यह यह तो लकडी के या आई वरी हाथी के दाज के या फिर वह shton के यस तरीके के इंस्ट्रूमेंट बनाते थे जिसमें क्या होता था कि वह एक होल करते थे और और उस होल को फिर वो उसमें किसी भी बोन लाइक या वोड़न लाइक स्टोन लाइक इस्ट्रक्शन आपसा के नाइफ का शेप देते थे तो यह टेकनिक कहलाती थी पंच ब्लेड टेकनिक ठीक है फिर अधर चेंजेस लाइक ट्रापिंग ओफ बीरिंग अनिमल्स और इंवे नहीं करते थे तो वो तो वह रहना के और की आगए करने की और इसके जो पर है उसकी जो बने क्यों कर लिया फंग ऑघ्य pinch को इस को वह यह इतना शार्प किया कि वह च्या करा कर रहा है निडिल हैं से मिलने को आप देख रहा हैं कि वह यहां इविजुरू है आजली वो मूफ कर रहा है ठीक है ज्यादा एडवांस टेक्निक्स की तरफ तो यह हो गया मेकिंग टूल्स आगे बढ़ते हैं इंसान इस अर्थ प्लानेट का एक मातर ऐसा क्रियेश्ड है एक मातर ऐसा लिविंग और्गनिजम है जो अपने इमोशन को एक्कुरेटली एक्स प्रेस कर सकते हैं तो लाइंगवेज अगर हम कह दें तो लाइंगवेज जो है वो बेसिकली हूमन्स के साथ में एसोसियेटेड है और बहुत एडवांस फॉर्म में एक्स एसोसियेटेड है लेकिन अभी आज तो हम बहुत आसानी से समझ जाते हैं एक दूसरे की भाशा कुछ हजार साल पहले कैसे एक इनसान दूसरे इनसान से बात करता रहा होगा क्योंकि उस समय तक तो लाइंगवेज डिवलूप नहीं हुई होगी उस समय तक तो आज के शायद एजूकेशन सिस्टम को तो छोड़ी दे कहीं से कहीं तक कुछ भी लिखने पढ़ने जैसा न इनका मौड ऑफ कम्यूनिकेशन क्या था उनका लैंगवेज और आर्ट क्या था ठीक है अब साइंटिस्ट जो इस क्वेशिन का जब आंसर फाइंड आउट करना शुरू करते हैं तो वह यह पाते हैं कि एक्सप्रेशन तो किये हैं हुमन बिंग्स ने अर्ली हुमन बिंग आइक्स्प्रेश कर रहें आपके दिमाग में जो कुछा है उसको आप एक्सप्रेश कर रहें बताना चाह रहे हैं ना कयी तो यह वी तो एक एक एक्सप्रेशन था तो उसके पहले कैसे शुरू किया तीन अलग-अलग व्यूज है ठीक है जो click different values हैं languageja weiß pendlay क्व्ड इन्हें वो gestures or hand movements movements यानि हाथ इलाना कुछ इशारे करना तो इशारों इशारों में समझा देना तो ऑव्यस सी बात है बहुत सारे animals भी है verbal और non-verbal दो तरीके की language है तो बहुत सारे animals है जो non-verbal इस्तमाल करते है communication हम भी तो for example अगर मैं आप से कुछ चीज़ें explain कर रहा हूं ठीक है तो ये तो verbal explanation हो गया सारा का सारा लेकिन कई बार अब आप अपने दोस्त को कुछ समझाना चाहरे है यहना exam hall में और teacher है and vigilator है वहाँ पर अब समझाना कैसा possible भी नहीं है detail में तो आप कुछ innovative तरीके से कुछ eyes का hands का gesture देते हैं उसको movement करते हैं और उसको अचानक से वो चीज़े रेलेट हो जाती है तो कई बार ऐसा होता है कि हम non-verbal communication से भी अपने ideas emotions feelings को बहुत अच्छे से express कर देते हैं और कई बार verbal का साहरा लेना पड़ता है तो उस जमाने मे non-verbal communication जो है वो ज्यादा existence में था ज्यादा क्या वही existence में था तो non-verbal communication में क्या होता था कि वो gestures हाव भाव का इस्तेमाल करते थे और इसके अलावा अपने hand movements को इस्तेमाल करते थे और इन hand movements के तुरूप और एक्जमपल हंटिंग में जाना है तो उन्होंने बता दिया कि चलो वहां पर उस particular जगह पर हंटिंग पर जाना है या उस direction के तरफ चलना है तो यह बहुत easy हो सक होती थी तो किसी dumb इंसान को है ना जो बोल नी सकता आपने देखा होगा और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो deaf हैं इस तरीके से तो अब वो sign languages के तुरू एक दूसरे को अपनी बाते समझाते हैं तो यहां पर क्या होता था वोकल कॉट तो है आवाज निकल रही है उससे लेकि का साउंड था कैसे वो समझते थे यह तो वही जाने तो प्रसीड़िट यानि आज की बोल चाल की भाषा वोस प्रसीड़िट के पहले क्या था वोकल बट नॉन वर्बल कमुनिकेशन ठीक है अब इसमें सिंगिंग भी हो सकता था हमिंग भी हो सकता था कुछ इस तरीके का स में कुछ बोलते रहे हूं तो इस पोकेन लैंविज के पहले बोला जरूर जाता था बट वो नॉन वर्बल सेक्शन में आता था फिर क्या है तब हुमन स्पीच डेवलप हो गई और हुमन स्पीच प्रापर डेवलप नहीं हो ठीक है कब शुरू हुई विट कॉल्स लाइक वन्स डाट हैव बीन अब्जर अमंग दप्राइमेट्स अपने बंद्रों को देखा होगा वह तो नॉन वर्बल ही एक तरीके का लैंगविज लेकिन फिर भी वह बात करते हैं दूसरे और दूसरे अनिमल से वह भी अपने सिमिलर टाइप के अनिमल से बात करते हैं तो वह यहां पर साइंटिस्ट का भी वियू है कि हो सकता है हुमन स्पीच डेवलप हुई हो उसके पहले वह क्या करते रहे हो उस सिमिलर टाइप के जो साउंड्स है तो प्राइमेट्स भी तरीके का कुछ साउंड निकालते हैं आब कुछ कॉल्स बुलाते हैं या कुछ कुछ नक करने के तो यह तो हो गया वर्बल नॉन वर्बल की बात अब नॉन वर्बल है यह तो हमें पता चल गया इस नॉन वर्बल में भी कुछ दूसरे एस्पैक्ट्स हैं जिनसे हमें पता चलता है कि आईडियाज एक्सचेंज होते थे वो क्या बाते हुई हमारे पास धेर सारे evidences हैं paintings के और hunting rituals के ठीक है अब यह painting और hunting ritual का मतलब क्या है हमारे पास caves हैं जिन caves में कुछ evidences हैं आज भी ठीक है जैसे लसाक्स cave है और शौवे यह फ्रांस में आपको दो गुफाएं मिली एक गुफा और मिलती हैं आपको अलतामीरा स्पेन में इन दोनों के बारे में बाते करते हैं यहां पर आपको expressions मिलने वाले तो अब एक नॉर्मल सी painting है आप देख पा रहे हैं आप ठीक है इस painting में कुछ ना कुछ exchange हो रहा है या तो वो किसी particular animal को लेके जा रहा है या hunting के परपस से जा रहा है कुछ ना कुछ exchange हो रहा है जो कुछ भी उसने किया होगा उसको उसने बाद में वाल में उकेरने की यह पेंट करने की कोशिश करी है ठीक है impression है उसके इस दिवार पर अब इन जगों पर क्या है हमें paintings के evidences मिले हैं और hunting जो successful hunt के बाद organize किये जाते रहे हो यानि इन गुफाओं में क्या होता रहा होगा कि बहुत सारे लोग hunting करने के बाद इकटे होते थे और वो celebrate करते थे उस hunting ritual को celebrate करते थे किसी particular animal को हो सकता है पहली बार hunt किया होगा किसी बड़े जानवर को हाथी को हो या किसी furious animal को उन्होंने hunt किया होगा और hunt करने के बाद फिर क्या होगा होगा उसको celebrate किया होगा सब मिल के उसको consume किया होगे और फिर उनने क्या किया अब उस सारी हंटिंग अक्टिविटी को अपने सारे काम को उन्होंने वाल पे पेंट किया कि पहले group of people जा रहे हैं फिर animals शो किया अपने हाथ में instruments भी शो किये अब यह क्या शो किया जा रहा है कि हम लोग जा रहे हैं हम लोग इस particular animal को हंट कर रहे हैं फिर हम लेके आ रहे हैं तो यह क्या हुआ पेंटिंग एक तरीके से एक medium हुआ उनके दिल की बातों को exchange करने का communicate करने का फिर इसके अलावा यह painting क्या हो गई एक और अंदाजा लगाए गया कि हो सकता है यह जो caves थी यह caves meeting places थे और इन meeting places पे अलग-अलग लोग जो होते थे वह grouping करते थे मिलते थे इकटा होते थे और वो क्या करते थे कुछ ideas शेर करते थे ideas क्या कि यह जो painting हो सकता है वो क्या करते हूं नई generation को hunting skills से सिखाते हूं यह भी एक aspect हो सकता है तो बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं और उन्होंने जो knowledge इकठा किया अभी तक का hunting skills का उसी knowledge को क्या कर रहे हैं पास-on करने की कोशिश कर रहे हैं नई generation की तरफ तो यह भी एक aspect निकल किया रहा है तो इस तरीके से paintings जो है और यह जो rituals organize किये जा रहे हैं caves में इन दोनों जगों पर आपको इसके evidences मिलते हैं ठीक है अलतामीरा में बड़ी एक बहुत अच्छी सी story है यहां पर स्पेन में क्या होता है कि एक मरसलेनों एक archaeologist होते हैं उनकी बेटी जो है वह एकसिडेंटली जब उस गुफा में भाग रही होती ही वहां पर तो उसको ceiling में एक bison का image दिखता है और इसके पहले उस archaeologist ने नहीं देखा था लेकिन उनकी बेटी जब indicate करती है अपने पादर को और कहते हैं कि यहां पर यह बाइसन की image बनी हुई है आप देखो तो उनका दिहान जाता है और वह बाइसन की जो इमेज है वह बकाइदा colorful है उसमें कुछ पेस्ट का इस्तिमाल किया गया है माइट भी उस बाइसन का कहीं हंट हुआ होगा हंटिंग की गई होगी और उसके बाद उसको वहां पर पेंट किया गया हो यानि जितनी भी लाइंग्विज डिवलप हो रही है बटो नौन वर्बल फॉर्म में है नौन वर्बल फॉर्म और दूसरा आर्ट्स एक मीडियम है कला चित्रकला एक माध्यम था जिसके तो उन्होंने अपने आडियास को एक्सचेंज किये तो यह हमने समझ लिया इसमें अब हम अगले व लिक्रम वेलकम तो मैंने ब्रेंस तो आज के टॉपिक में अब डिसकुशन शुरू होने वाला है प्रिजंट को पास्ट से लिंक करने का अभी तक पास्ट को प्रिजंट से लिंक करने की कोशिश की जा रही थी अब प्रिजंट को पास्ट से लिंक करेंगे कैसे तो आपको का development हुआ है evolution हुआ है वह एनिमल से हुआ है वहीं पर एक aspect मैंने आप से discussion किया था और आपको hint किया था कि बाद में हम इस पर detail discussion करेंगे वह यह था कि क्या आज के time पर जो present में जो tribes हैं वो tribes कुछ relate कर सकती हैं हमें help कर सकती हैं हमें past की study करने में वही aspect हम आज यहां पर discussion करने वाले हैं तो आपने tribes तो देखी होंगी यानि कुछ ऐसे लोग जो आज के 21st century के जमाने में भी hunter gatherers की तरह रहते हैं शिकार करते हैं और अपना खाना natural तरीके से ही कठा करते हैं और जो अभी इस scientific advancement से को सो दूर हैं उन्हें नहीं पता कि दुनिया कहां पहुँच गई तो actual में आज हम यह देखने वाले हैं कि जो scientist हैं वो किस तरीके से अलग-अलग opinions रखते हैं और कैसे यह हमें help कर सकते हैं यह नहीं कर सकते हैं यह observation निकालेंगे तो कुछ चीजें आपको help करेंगी यह समझने में कि कैसे हम present को past से link कर सकते हैं तो इस present को past से link करने की story में दो-तीन terminology आप देख रहे हैं यह समझना जरूरी है ठीक है क्योंकि यही वो tools हैं यही वो methods हैं जिनके help से scientists यह relation draw कर रहे हैं यह relation निकाल के लिए के आ रहे हैं ठीक है तो ethnography मैंने पहले यह explain कर दी आपको यह question एक तरीके से तो अब हम ethnography पे आते हैं ethnography क्या कहलाती है study of contemporary ethnic group contemporary means आज के जमाने के ethnic groups जो हैं ठीक है उनकी study करना क्या कहलाता है ethnography कहलाता है अब यह किन किन चीजों पर based होता है ठीक है it includes an examination of their modes of livelihood किस किस तरीके का उनका जीवन यापन का method है mode है किस तरीके से वह अपनी life को sustain करते हैं तो अपना जीवन यापन करने का जो तरीका है वह technology किस तरीके का technical advancement है क्या tools इस्तेमाल करते हैं arrows और बोज इस्तेमाल करते हैं तो technical advancement किस level पर है tools और techniques का artifacts का कितना इस्तेमाल करते हैं ती किस level पर करते हैं फिर gender roles कुछ tribes ऐसी है जहां women's और men's equality के साथ रहते हैं कई बार hunting में women's भी साथ में जाती हैं कई बार कुछ tribes ऐसी हैं जहां पर women's का role बहुत limited है men's यानि जो male है वही society के उस tribe के major activities में involved होते हैं hunting में gathering में भी और women's या तो बच्चों की देखभाल के लिए घर में रहती हैं या फिर बहुत basic activities तक वह और extend रह सकती है ठीक है rituals किस-किस तरीके rituals होते हैं उनके political institutions develop है की नहीं उस tribe का कोई head है की नहीं कैसे वो tribe manage करती है अपने issues और अपने disputes को ठीक है and social customs तो ritual और social customs लगबग एक जैसा हो गया कि कौन-कौन से rituals perform होते हैं और society का pattern कैसा है उनका ठीक है तो ये इन सारे parameters पे ethnography जो होती है वो based होती है ठीक है तो study of contemporary ethnic group आज के जमाने के पुराने जो ethnic groups हैं उनके study ethnography कहलाती है archaeology ये एक बार पहले भी मैंने आपको बताया था वापस से revive करवा देता हूँ आपको is the study of the ancient and recent human past through material remains यानी material evidences के basis पर इंसान का ancient or recent past study करना archaeology कहलाता है anthropology is a discipline that studies human culture and evolutionary aspect of human biology एक ऐसी ब्रांच है anthropology एंत्रोपोलोजी एंत्रोवर्ड दिनोट्स तू हूमन और लॉजी वर्ट्स दिनोट्स तू स्टड़ी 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 ऑफ हूमन बींग से एक तरीक है ठीक है एक ऐसा ब्रांच है जिसमें हम किसके बारे में study करते हैं human culture इंसान का जो culture है cultural development है evolutionary aspects उसके डिवलप्मेंट के जो अलग अलग पहलू है प्राइमेट से modern homo sapiens बनने तके सारे stages वो evolutionary aspects में आ जाते हैं of human biology तो मानवी जी विज्ञान जो है human biology का ही एक तरीके से ये एक ब्रांच है जिसमें इन इन aspects को देहान में रखके हम काम करते हैं अब जब इन तीन branches की requirements को मिला कर scientists, archaeologists और historians ये चीज़ पता लगाने की कोशिश करते हैं कि कैसे यानि वो आज के जमाने के जो tribal हैं उनके ethnic उनके living pattern उनके social customs उनके rituals और technology का study करते हैं और इसको relate करने के कोशिश करते हैं past से पुरानी species से पुराने human beings है ठीक है archaeology और anthropology का भी सहारा लेते हैं तो कुछ observations निकल के आते हैं अभी क्या observations है हम समझ लेते हैं दो tribes के बारे में study किया गया ये दो tribes में से सबसे पहली है कुंग्शान ये कुंग्शान जो है ये hunter gatherer species हैं ये कालाहारी desert आफरीका में रहते हैं आज की rate में भी पाए जाते हैं अब हुआ ये कि 1870 के decade में 1870 के आसपास यहां पर क्या था आफरीकन pastoral group के कुछ members गया होंगे अब उन्होंने देखा कि desert पे कुछ अजीब तरीके के पैरों के निशान हैं उन्होंने उनको follow किया उन photo steps को follow किया जब follow किया तो वो कुछ areas में पहुँचे वहां पर कुछ अलग तरीके के tribal इंसान दिख African pastoral group के member को देखे चुप रहे थे यहां वाग रहे थे डर रहे थे तो इनका confidence और बढ़ गया और इन्होंने और follow किया उनके गाहों तक पहुचे वह जब गाहों तक पहुचे तो उन्हें घर खाली है सारे क्यों क्योंकि डर के मारे यह लोग यहां वहां चुप जा रहे है तो इससे उन्हें क्या पता चला कि यह डर रहे हैं अब इन्होंने उनके उपर रूल करना शुरू कर दिया तो यह कि स्टोरी है जो African pastoral group का एक member है वह mention करता है और इसमें वह कुंग शान लोगों के life pattern के बारे में बताता है कि इस तरीके के लोग हैं यानि 70 के decades तक तरीके से रहते हैं यानि tribal का जो रहने का pattern है वो nature के कितना alignment में है nature के कितना close है तो एक और दूसरा group है जिसका नाम है हद्जा ठीक है अब इनके दोनों के observation हम अभी अगले slide में discuss करने वाले अभी यहां पर सिर्फ आप tribes के बारे में जान लीजे ताकि आगे आपको observation निकान रिफ्ट वैली वहां पे एक लेक है लेक एसी तो उसके पास में जो डेजर्ट एरिया है फॉरस्ट एरिया है रॉकी एरिया है वहां पर यह लोग सेटल हैं वहां पे इनका अब जब हज़जा का पैंटन स्टैरी किया गया अध्या के बारे में निकल खे आ रहे हैं पहला कंट्री तो लोकेशन देख लेता हैं ठीक है तो लोकेशन तो देख लिए चलिए कंट्री ओफ अजजा इस रिच इन वाइल फूट्स यानि वहाँ पर एबंडेंस में सारी खाने पीने की चीज़ें अब बहुत सारे अनिमल्स भी है अलिफेंट है राइनोसरॉस लायन है अब वरी अनिम फूट्स दोनों यहां पर सफिशेंट में अवियलिबल है दूसरा अब यह बात है हंटिंग करेंगे खाना या उन्टिंग करेंगे ठीक है तो हंटिंग वह सदन लेकिन हंटिंग का पैटरन कैसा है धीकरं यह तो करते हैं लेकिन इस चीज़ का बहुत ध्यान रखाजाता ह है कि वह उतने ही अमाउंट में मीट एक्स्ट्रैक्ट करें या उतने ही अमाउंट में जानवरों को मारें जिससे उनका फ्यूचर खत्रे में ना पड़े खाने की कमी ना पड़ जाए तो इस चीज का बहुत ध्यान रखा गया है यहां पर हंटिंग वास डन विदाउट फूड भी मोर देन सफीशेंट अमाउंट में अविलेबल था कोई कमी नहीं थी जबकि ऐसा होता था कि कई बार यह जुरूर होता था कि वैट जो सीजन होता था जो बारिश का सीजन है तो बारिश का सीजन में वेजिटेशन ज्यादा ग्रो कर जाते हैं पेड़ पौधे में फूड एवलीबल हो जाता था थोड़ा लेकिन ड्राय सीजन में इसकार सिटी नहीं होती थी सफीशेंट एमाउंट मोर दें सफीशेंट एवलीबल रहता था ठीक है तो दोनों पैटन में दोनों सीजन में जब कंपैरेजन देखें गया तो भी आपको खाने की कमी नही इनके इडिबल पैटन में था और 20% मीट और हनी हमने पहले भी स्टडी किया था जब हम अभी पिछले वीडियो में देख रहे थे सब्सक्राइब करते हैं तो वहां पर भी अपने डिस्कुशन किया था उस समय कम हमें एविडेंस मिले थे ठीक है साइंटिस्ट को लेकिन यहां पर हद्जा में यह एविडेंस मिले हैं कि 80% तक इनका फूड जो है वह कहां से ऑबटेन होता है वह वेजटेबल फूड है ठ अपना रेस्ट आफ दा फूड वो मीट और हनी से ऑबटेन करते हैं ठीक है अब इनका सेटलमेंट कहा है तो कैंप्स आर साइटेड विदिन अ किलोमेटर ऑफ वाटर सोर्स तो इंटेलिजेंस देखें इनकी कि इनका जो सेटलमेंट है वहां पर बना रहे हैं यह यह अपन अब देखने को मिल रहे हैं या तो रॉकी एरिया में आपको देखने को मिलेगा या पेड़ के आसपास देखने को मिलेगा ठीक है फिर असर्ट नो राइट्स ओवर लैंड एट्स रिसोर्स इस यह पैटन देखने में आया कि हजजा जो कम्यूनिटी और एथनिक ग्रूप के लोग हैं इन्होंने अपना कोई लॉड्शिप नहीं इस्टैबलिश किया है अपने पर्टिकुलर एरिया के रिसोर्स पर या लैंड पर कोई भी पर्सन यानि उनकी कम्यूनिटी का अब जैसे कई बार होता है ना कि मान लीजे पर्टिकुलर सोसाइटी है अब इस कि या में जितने भी लोग रहते हैं वह कहीं भी जाएं कोई भी हंटिंग करें कहीं पर भी रह सकते हैं यानि कोई भी लॉड्शिप नहीं यह रिसोर्स या लैंड के उपर तो यह बहुत इंपॉरडन ऐस्पैक देखने को इस तरीके से हजजा कम्यूनिटी के मैंबर होते jaw है वो भी देखिए ठीक है ना बहुत कुछ modern homo sapiens के पास भी है लेकिन काफी कुछ इनका जो jaw है वो अभी properly flat नहीं हुआ है ठीक है तो आपको यह observation देखने को मिलका दो species में अब इन observations से scientist को क्या बात पता चली वो क्या fact establish करते हैं ठीक है हाँ उन्होंने जो fact establish किया वो दो facts establish किये पहला fact यह कहता है एक group of scientist है यानि एक समूझ जो है वेगानिकों का वो यह accept करता है कि हाँ हम अगर present ethnic groups के study करें तो हम past को relate कर सकते हैं क्योंकि कई बार ऐसा similarity देखने को मिलता है इनका बलकी कहना यह है कि प्रिजेंट जो हंटर गेदर सोसाइटी से यह बहुत कुछ help करती हैं हमें interpret करने में इनके जो और कुछ help करते हैं पास्ट को study करने में और directly apply कर सकते हैं इन्होंने क्या किया इन्होंने example दिया कि जो हो मिनिट्स वगेरा हैं इवें जो कुंशान और जो हजजा हैं यह कहीं न कहीं हो मिनिट के ड्राइटन जो लिविंग ड्राइटन था उससे मेल काते यानि हो मिनिट्स भी इसी तरीके के इसी पैटन में रहते थे ठीक है लेकिन दूसरे ग्रूप ऐफ साइंटिघेस का क्या कहना है दूसरा ग्रूप ग्रूप साइंटिस कहता है कि नई फ्र जो एविडैंस मोर इन सफीशंट परढ़िया पास्ट की एथने आज का पैटन स्टडी करके इनका हम उनसे रिलेट नहीं कर सकते हैं क्यों इनका कहना है कि आज जो कंडिशन्स हैं ये डिफरेंट हैं टीक है अगर आप देखेंगे तो इन्वार्मेंटल और क्लामेटिक कंडिशन्स भी बहुत कुछ अलग हो गई हैं उस जमाने में रिक्वार्मेंट्स होती थी बहुत सारी इसलिए फ्यूजलोजिकल चेंजेस होते रहते थे आज के जमाने में अब लगबग लगबग उतनी नहीं है दूसरी चीजी है इनका यह कहना है कि अब प्रेजंट बे जो एथनिक ग्रूप्स हैं यह बहुत सारी अलग एकनॉमिक आक्टिविटीज में भी इन्वाल्व हैं तो भले में इस्ट्रीम में नहीं नहीं जुड़े हैं साइंटिफिक कम्यूनिटी से नहीं जुड हुए हैं और दुनिया तो उनके बारे में जानती ही है तो इनका और पुराने जो एथनी ग्रूप है पुराने जो पसी जैसे उनके लिविंग पैटर में बहुत डिफरेंस है इसलिए एत्नी ग्रूप डेटा हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं तो हमने दो अब्जरवेशन द data cannot be used to study the past ठीक है तो होपफुली आपको यह relation established हो गया है प्रिजेंट और पास्ट में कुल मिला के और जो result निकलता है वो यह है कि disputable situation है ठीक है होपुली यही समझ में आ गई है चलिए अब हम लास्ट वीडियो जो है अपना chapter 1 का वो एपिलोग के ऊपर देखेंगे और एपिलोग मतलब आपके पूरे इस chapter के एक तरीके से समरी होने वाली है तो बने रहिए थैंक यू है अब यह है एपिलोग इसका मतलब इसका मतलब यह है कि chapter 1 लगबग हमारा फनेश हो गया और जब हम कोई चीज कंप्लीट करने वाले होते हैं तो क्या करते हैं कंप्लीट समरी करते हैं उसका एक बार कंप्लीट रिविजिन कर लेते हैं उसका एक बार तो आपने सारे chapter 1 के वीडियो देख लिए अब अगर आपका मन है कि आप उसको एक बार पुरा और गनाईज करना चाहते हैं सारे events को कि पेड़ से उतर के और आपके सामने इंसान जो modern homo sapiens खड़ा हो गया वो कैसे हो गया क्या-क्या factors रहे उसमें ठीक है कौन-कौन सी स्टेजेस सब स्टेजेस इन्वाल रही तो आप बस यह एप लग वीडियो देखिए और आपके दिमाग में सारी timeline एक बार में connect हो जाने वाली ठीक है तो इसमें हम शुरुवात से लेके प्राइमेट से जो कुछ भी हमने पढ़ा प्राइमेट की कहानी से हम शुरू करे तो शुरू करते हैं चलिए from 36 to 24 million year ago from 36 to 24 million years ago primates यानी एशिया और आफ्रिका में especially शुरुवात तो आफ्रिका से होगी बाद में एशिया में यह migrate भी करेंगे तो इन जगों पर primates जो है जो mammals की ही एक category है इसमें से कुछ बंदर जो है इसमें से कुछ बंदर के तरीके के जो animals है इनका existence देखने को मिलता है clear है अब इन primates में evolution शुरू होगा evolution का मतलब होता है एक बहुत ही slow kind of change एक बहुत धीरे होने वाला परिवर्तन जिसमें बहुत सारी चीज़े involve होती है और एक important जो factor होता है इसमें वो होता है climatic factor ध्यान रखिएगा ठीक है कि evolution में environmental और climatic factor का बहुत important role रहा है यह पूरे chapter में हम discuss करते रहे हैं ठीक है तो यह primates जो है in primates में changes होने शुरू होंगे क्यों क्योंकि earth बहुत climatic variation से diversity से extremities से गुजर रही थी वाता वरनी परिवर्तन बड़े peak पे होते थे बड़े बड़े level पे होते थे यानि कई बार ऐसा होता था कि गर्मी अपने peak पर है कई बार ठंड अपने peak पर है और पूरी जो है वो soil जो होती थी पूरा जो area maximum area होता था वो ice से cover होता था प्रत्वी का ठीक है जिसे हम ice age भी कहते थे अब इन्हीं primates में जब gradually changes होए इनकी एक branch जो है उसने पेड़ों से उतर के अपने दो हाथ free किये और अपने पीछे के जो निचले दो पैर थे limbs थे उनके सहरे खड़े होने की शुरुआद की उसके हाथ जो free हुए ठीक है उससे वो बाकी के दूसरे काम करने लगा और gradually उसके अंदर जो changes आए उसने उसी primate की एक दूसरी branch create कर दी नाम हुआ hominoids hominoids बड़े इसकल वाले कुछ animals थे जिनका दिमाग का size काफी चोटा होता था ठीक है body में changes अभी बहुत primary level पर थे अभी जुक करी चलता था अभी पूरी तरह free नहीं हुआ था ठीक है लेकिन इसमें भी changes आये 6.4 million years back branching out of hominoids इस hominoids से एक अलग branch निकली जिसे आप कहते हैं hominids यह hominids hominoids से comparatively developed थे इनके brain का size hominoids से छोटा था ठीक है hominids का यह धीरे धीरे अब सीधे ख़ड़ा होना शुरू कर रहे थे comparatively चलिए अब इसी में 5.6 million years back australopithecus यानि इसी hominids से एक developed branch निकलती है जिसका नाम है australopithecus जिसका evidence आपको याद है ना australopithecus हमने प्रिश्ली वीडियो में अपने discussion किया है नाम भी कैसे पढ़ा इसका australopithecus यह मैंने वहाँ पर बताया हुआ है तो 5.6 million years back australopithecus का evidence मिलना शुरू होता है हमें यह australopithecus आप कह सकते हैं कि आज के modern homo sapiens की एक middle link है ठीक है primate से लेके australopithecus और australopithecus से लेके homo sapiens में अगर आप आएंगे तो australopithecus एक beach की link हो गया एक तरीके से ठीक है चलिए अब 2.5 to 2 million years back क्या हो रहा था आफरीका का जो area था यहां पर लगवग cooling period शुरू हो रहा था cooling and drying of Africa resulting in decrease in woodlands जंगलों का इलाका कम होना शुरू होगा एक जंगलों के इलाके के कम होने से grassland बढ़ेंगे clear है जिससे फिर से फिर से वाई struggle हुआ फिर से अपने आपको adapt करना करना जरूरी था इन वदली ही conditions में और हुआ यह कि इस australopithecus से एक नई branch out हुई जिसका नाम था homo यानि अब इस इनसान का दिमाग थोड़ा सा develop हो चुका wise man हमों का मतलब ही होता है wise man यानि अब यह काफी intelligent हो चुका है इसके brain का size comparatively काफी चोटा है इसके पूरवजों से ठीक है इसके हाथ बहुत सारे चीजों को कर पाने में सक्षम हो चुके हैं capable हो चुके हैं ठीक है यह लगभग पू जो जो है वो थोड़ा सा heavier है लेकिन अभी lighter होने वाला है चले अब इसी होमों ने in changed conditions में अपने आपको sustain करने के लिए hunting gathering की जो activities थी इन में tools का इस्तिमाल करना शुरू कर दिया अलग-अलग तरीके के stone tools बनाने शुरू किये इसलिए इस इनसान का नाम पढ़ा tool maker इंसान tool maker means tool maker species ठीक है so 2.2 million years back we have evidences of homo habilis homo habilis का मतलब होता है tool maker man ठीक है जो tools बनाता है फिर इस tool making man ने दीरे दीरे अपने जो physical changes थे उनमें और transformations कि ये सीधा खड़ा हो गया एकदम से vertebral column इसका comparatively develop हो गया रिड की हड़ी comparatively develop हो गई और अब ये सीधा खड़ा होके चल सकता था 1.8 million year back we have evidences of homo erectus ठीक है अब ये क्या था अब homo erectus में आगे changes होंगे और हमारे पास जो ये australopithecus की जो branch थी वो दीरे दीरे extinct हो गई तो 1.3 million years back australopithecus लगवा complete extinct हो गया अब वो नहीं मिलेगा आपको यानि australopithecus की species इसके बाद नहीं मिली है यानि अगर australopithecus आज 2021 में कहीं खोजा जाए तो वो इसी की date के आसपास का मिलेगा इसके बाद की rate का नहीं मिलेगा अगर आप उसकी dating करेंगे समझ रहे हैं उसके fossil का chemical analysis करेंगे तो आपको ये वो जो fossil है वो इसके date के आसपास मिलेगा इस date के बात का नहीं मिलेगा उसके पहले का ही मिलेगा ठीक हैं तो ये हो गया इतना development आगे बढ़ते हैं आगे के development में 0.19 to 0.16 million years back we have evidences of modern human sapiens means the wise man, the thinking man, buddhiman insan लगबग एक्जिस्टेंस तो create हो गया लेकिन क्या हुआ इसके साथ फिर से मैंने कहा कि बार-बार climate condition कुछ सालों के दौरान कुछ सालों का मतलब होता था हाला कि हजारों लाखों सालों का उसमें time span का difference रहता था लेकिन इन हजारों सालों के दौरान एक बार situation जरूर लास्ट आइस एज मिलती है में थर्टीन थाउजन यहर्स बैक हमें लास्ट आइस एज के evidences मिलते हैं तो लास्ट आइस एज लगबग लगबग खतम हो रही थी और अब कंपरेटिवली वार्मर हो रहा था climate आपका ठीक है ना लगबग मॉइस्चर बढ़ रहा था एटमॉसफियर में वेटर कंडिशन प्रिवेल हो रही थी और यह जो थी वह क्या थी जो प्लांट से उनकी ग्रोथ के लिए फेवरेबल बन रही थी जैसे बारले हो गया जैसे वीट हो गया तो इस तरह कि जो क्रॉप से उनके लिए बहुत फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडिशन बन रही है अब इंसान क्या है हो मोसेपियंस वैसे भी आपको पता है कि इस टाइम तक दीरे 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 टेन थाउजन ये आसपास 13,000 की आसपास क्या कर रहा था प्लांट को पहचानने लग गया था टेंप्रेरी तौर पर ही सही बट वो कुछ जगह पर रहकर क्या करता था कि प्लांट को जब तक वह सीजन में पकते थे या खाने लाइक होते थे तब तक रहता था फिर आगे बढ़ जाता था लेकिन प्लोटटे टटल है इन वेरियस प्लेश सेटल हो गए और साथ सांथ शोरू किया नहें डोम fertilizer ना शूरू किया तो यहां पर agriculture भी मिलन सीधा उपर की तरफ जाने वाला है उपर की तरफ का मतलब अब सेटलमेंट शुरू हो जाएगा और बहुत तेज डेवलपमेंट सोशल डेवलपमेंट होने शुरू हो जाएंगे अगलग क्रॉपिंग पैटर्न का नॉलेज हो रा है पॉपुलेशन इंक्रीस हो रही है उनकी ठीक है फैमिली डिवलप हो रही है तो इसलिए और ज्यादा पूदक्शन करना है ज्यादा ज्यादा क्लीर है और इसलिए सी रहे एक फर्टाइव क्रिस डिवलपमेंट फर्टिलिटी अच्छी कासी थी इसलिए वहाँ पर agriculture डिवलप हो जाएगा अग्री कल्चर सोसाइटीज बनेंगी बल्क में production होगा ज्यादा production से क्या होता है जब आपके पास surplus होगा तो आप उसको क्या करोगे trade करने की सोचोगे और जब trade करने की सोचोगे तो वहीं से तो शहर बन गया किसी भी शहर में क्या होता है economy trade based होती है ठीक है exchange of goods and exchange of people's लोगों का movement of goods and people होना शुरू हो जाता है लोगों का वस्तों का आदान प्रदान शुरू हो जाता है ठीक है इसलिए 5000 years back हमारे पास even larger concentration of people जादा बड़े लोगों का सम्मू दिखना शुरू हो जाएगा और दे इस तर लिविंग टोगेदर in cities और वो शहरों में साथ साथ रहना शुरू कर देंगे तो इस तरीके से आप देखेंगे कि लगभग लगभग हम कहां पहुंच चुके हैं हम शहरों की तरफ पहुंच चुके हैं इसलिए दूसरा जब चाप्टर शुरू होगा तो मेसोपुटामिया के शहर से शुरू होगा मैंने फर्टाइ पर कोई डाउट है तो आप डेफिनेटली कमेंट करिए बताइए उस चीज़ को रिजॉल्व किया जाएगा तो बने रहिए मैंगनेट ब्रिंस के साथ में थैंक यू